हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब लोग? I hope आप सब लोग अच्छे होंगे। मैं दिनेश यादव वेलकम करता हूं आपका एएसएल के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर, जहां पर हम लोग आज के सेशन में डिस्कस करने वाले हैं केमिकल काइनेटिक्स के PYQs। मतलब लास्ट जो सेशंस में क्वेश्चन पूछे गए हैं जेईई मेन और NEET में, उन क्वेश्चंस को आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। हाँ, बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये बोर्ड इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ से जो कुछ कॉन्सेप्ट्स है जो आपके बोर्ड में भी पूछे जाते हैं, तो ये क्वेश्चन ये मान के चलना बोर्ड में भी आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो चलिए आज हम लोग स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। आज के सेशन में जो हमारे पास पहला क्वेश्चन है, जरा ध्यान से देखो, ये क्वेश्चन मैं आपको पहले भी करवा चुका हूं। सिमिलर पैटर्न पे एक क्वेश्चन मैंने करवाया था लेक्चर फोर में। वहां पर क्या है देखो, यहाँ पर ये बोला है प्रत्येक 10 डिग्री सेल्सियस ताप बढ़ाने पर अभिक्रिया की दर दुगनी हो जाती है। तो देखो कुछ कुछ ये ताप गुणांक वाली थ्योरी का याद दिला रहा है क्या, कि ताप गुणांक ताप पे कैसे निर्भर करती है अभिक्रिया का वेग, उसी की याद दिला रहा है। तो यहां पर ये क्या बोल रहा है कि हमारे पास जब भी 10 डिग्री सेल्सियस ताप में वृद्धि करूंगा ना, तो वहां पर वेग कितना हो जाता है, दो गुना हो जाता है। इसका मतलब ये हुआ कि मेरे पास म्यू का मान कितना दे दिया इसने, दो दे दिया। बताइए पहली बात क्लियर यहां तक? ओके, आगे बोल रहा है यदि ताप 50 डिग्री सेल्सियस बढ़ा दिया जाए। अभी क्या बोला कि तापमान को 50 डिग्री सेल्सियस बढ़ा दिया जाए, मतलब इसने क्या दे दिया आप लोग को, डेल्टा टी दे दिया क्या? हाँ बिल्कुल दे दिया। 50 डिग्री बढ़ा रहा है वो, मतलब पहले सपोज करो कुछ ताप हुआ करता था, पहले अगर मैं जीरो मान लूं और बाद में कितना कर दिया उसने 50 कर दिया, तो दोनों का डिफरेंस कितना होगा, 50 ही तो होगा। ओके, तो इसने क्या दे दिया आपको, डेल्टा टी का मान दे दिया। तो डेल्टा टी का मान कितना आ गया यहां से, 50 डिग्री सेल्सियस। अरे हुआ या नहीं हुआ? ठीक है। अब ये बोल रहा है कि तो अभिक्रिया की दर कितने गुना हो जाएगी, मतलब पहले जो अभिक्रिया की दर थी और जो बाद में अभिक्रिया की दर आ जाएगी वो कितने गुना हो जाएगी पहले वाली के, तो उसी को हम लोग को चेक करना है। तो इसके लिए मैंने आपको एक फॉर्मूला बता रखा है। फॉर्मूला क्या था, V2 divide by V1। अब देखो बहुत सारी जगह आपको ये R1 और R2 से भी लिखा हुआ दिखेगा, तो उसमें आप टेंशन मत लेना। V1 और V2 क्या है, अभिक्रिया के वेग है। ओके, ये किसके इक्वल होता है, म्यू, और म्यू के पावर में क्या आता है, डेल्टा टी डिवाइड बाई दस, यही तो होता है, बिल्कुल होता है। तो चलो वैल्यूज पुट करो, तो यहां से V2 is equal to कितना आ जाएगा, म्यू कितना हो गया आपके पास, दो हो गया, दो की पावर में कितना आ जाएगा पचास, और पचास बटे सात में क्या रहेगा दस, साथ में गुणा कितना हो जाएगा V1 हो जाएगा। मैंने इधर भेज दिया। बताओ अब बताओ यहां से ये कितना हो जाएगा, V2 is equals to दो की घात पांच हो जाएगा क्या ये, अरे होगा नहीं होगा, जीरो कट जाएगा, ठीक है। मल्टीप्लाई के साथ में क्या रहेगा V1, तो आपके पास आंसर आ गया क्या। और दो की घात पांच को आप क्या बोलते हो, बत्तीस बोलते हो क्या, अरे गुणा करवा के देख लेना कितना हो जाएगा, बत्तीस हो जाएगा नहीं। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा यहां से कि हमारे पास जो वेग है वो कितने गुना हो जाएगा, बत्तीस गुना हो जाएगा। देखो ये तो आपके पास तरीका पहला था जब आपको फॉर्मूला याद हो तब।
मैंने एक तरीका और बताया था इसको करने का, जहां पर हमें फॉर्मूला नहीं पता हो, हो सकता है हम फॉर्मूला भूल जाए, बहुत सारी टेंशन होती है ना दिमाग में, हो सकता है फॉर्मूला भूल जाए, तो उसके लिए भी मैंने इसको करने का आपको तरीका बताया था। वहां पर मैंने क्या बोला था कि आप तो कोई भी एक टेम्परेचर ले लो, ठीक है, उससे 10-10 डिग्री बढ़ाते चलो। तो मैं यहाँ पर देखो इसने टेम्परेचर कुछ भी नहीं दे रखा, इसने डेल्टा टी दे रखा है, 50 डिग्री बढ़ा दिया इसने। तो मैं मान के चलता हूँ कि शुरुआत में मेरे पास जो टेम्परेचर था वो जीरो डिग्री सेल्सियस था, ठीक है, कितना था, जीरो। फिर कहाँ पहुंचा वो, 10 पर, फिर कहाँ पहुंचा, 20। ऐसे करते करते कहाँ तक बढ़ाना है मेरे को, अरे 50 तक बढ़ाना है क्या, 40, और ये कहाँ पहुंच गया, 50 पर। बताइए पहुंच गया क्या? तो अब देखो यहाँ पर जीरो से कहाँ पहुंच गया, 50, तो डिफरेंस कितना है, 50 का आ गया ना। तो ये जिसने बोला डिफरेंस 50 डिग्री सेल्सियस हो जाता है, तो आ गया हमारे पास डिफरेंस। अब देखो अब किसके बारे में बोलना है, रेट के बारे में। क्या बोला उसने, जस्ट दुगनी हो जाती है 10 डिग्री पे। मैं बोलूं अगर यहाँ पर आर है तो यहाँ पर कितनी हो जाएगी, टू आर वन, यहाँ पर जस्ट डबल, दो आर वन के डबल कितनी होगी, अरे फोर आर वन होगी क्या, टू आर वन की डबल। यहाँ पर कितनी हो जाएगी, एट आर वन, यहाँ पर कितनी हो जाएगी, सिक्सटीन आर वन, और यहाँ पर कितनी हो जाएगी, थर्टी टू आर वन हो जाएगी क्या। लास्ट टाइम भी मैंने एक ऐसा क्वेश्चन करवाया था आप लोगों से, आई होप आप क्वेश्चन को समझ पा रहे हो, आराम से कर सकते हो इस क्वेश्चन को। तो आंसर कितना हो जाएगा, बत्तीस गुना। बताइए कर सकते हो आराम से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, हाँ देखो ये क्वेश्चन भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है, यहाँ से बोर्ड में क्वेश्चन पूछे जाते हैं इस पैटर्न से रिलेटेड। मैंने पहले भी आपको इस पैटर्न से रिलेटेड एक क्वेश्चन करवाया था, डीपीपी में मैंने करवाया था। कैसे देख करते हैं सॉल्यूशन इसका, तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग इसको। ये बोला कि एक अभिक्रिया है, मेरे पास क्या है, ए और बी है, उसमें क्रियाकारक कौन है, ए और बी है, ठीक है। अभिक्रिया की दर दुगनी कर, दुगनी हो जाती है यदि बी की सांद्रता क्या कर दी जाए, दुगनी कर दी जाए। तो पहले उसने जो बोला उसको लिखते हुए चलते हैं। इसने क्या बोला है कि अभिक्रिया की दर कितनी हो जाती है, दुगनी हो जाती है जब बी की सांद्रता क्या हो जाती है, दुगनी हो जाती है। तो जरा एक बात बताओ, इस अभिक्रिया को देखो आपको क्या लिखना, आपको क्या करवाना है, क्वेश्चन देख के लग रहा है ना कि अपने को वेग नियम लिखना है। तो वेग नियम लिखने के लिए एक तो सिंपल हमने वेग नियम लिखना सीखा था। क्या लिखना सीखा था कि हमारे पास होता था R equals to K A to the power X और बी टू दी पावर क्या होता था, वाई होता था। ये हमारे पास वेग नियम लिखना सीखा था। अगर हम लोग यहाँ पर एक्स और वाई को पता कर ले तो अभिक्रिया के लिए वेग नियम आ जाएगा हमारे पास। तो चलिए उसी को पता करते हैं। उसी को पता करने के लिए इसने जो कंडीशंस बोली है उनको हम लोग फॉलो करते हुए चलते हैं। इसने बोला यदि बी की सांद्रता दुगनी कर दी जाए, मतलब बी जो पहले बी हुआ करता था उसको कितना कर दिया अब उसने, टू बी कर दिया। तो बताओ क्या प्रभाव पड़ा, अभिक्रिया की दर कितनी हो गई, दो गुनी हो गई। मतलब जो अब आर टू आएगी अभिक्रिया की दर वो कितनी हो जाएगी, ट्वाइस ऑफ आर हो जाएगी। बात समझिए, ठीक है। तो इसके लिए अगर मेरे को समीकरण लिखना हो तो यहाँ पर समीकरण में क्या लिख सकता हूं, मैं यहाँ पर समीकरण लिख सकता हूं टू आर, देखो टू आर को मैंने ऐसे कैसे लिख दिया, ठीक है, इज इक्वल्स टू के, ए में तो कुछ भी नहीं किया तो ए को तो ऐसे की ऐसे रख लो, तो ये एक्स हो गया। बी के साथ क्या किया, बी को जस्ट डबल कर दिया, तो अब क्या लिखूंगा यहाँ पर टू बी और साथ में क्या आ जाएगा वाई। बताइए इक्वेशन नंबर वन बन गई, ठीक है। वैसे इक्वेशन नंबर वन इसको मान लेना, तो ये अपने पास कौन सी हो जाएगी, इक्वेशन नंबर टू हो जाएगी। तो इसको मैं बोल देता हूँ ये हमारे पास इक्वेशन नंबर वन है, ये इक्वेशन नंबर टू है। चलिए ये काम हो गया। अब आगे क्या बोला उसने, हाँ आगे बोल रहा है तथा दर आठ के गुणक से बढ़ जाती है जब दोनों अभिकारकों की सांद्रता को दुगना कर दिया जाए। मतलब अभी इसने क्या बोला कि जब हम लोग ए को कितना कर दें, टू ए कर दें, ओके, और बी को कितना कर दे, सॉरी बी को कितना कर दे, टू बी कर दे, तो अब जो हमारे पास दर आने वाली है आर थ्री जो आने वाली है वो कितनी हो जाएगी, आठ गुना हो जाएगी प्रारंभिक की। तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, आठ आर हो जाएगी क्या, जो आर थ्री आएगी आपके पास। बताइए यहां तक ये बातें लिख सकते हो क्या? अगर ये बात आप लिख सकते हो तो इसके लिए आप समीकरण भी बना सकते हो। समीकरण क्या बनेगा जरा बताइए। यहां पर क्या करना आपको, वेग तो कितना हो गया, आठ आर हो गया बराबर के तो ऐसे कैसे रहेगा। अब देखो ए के साथ क्या किया इसने, ए को जस्ट डबल किया, तो यहां पर क्या लिखूंगा मैं, टू ए और इसकी पावर कितनी रहेगी, एक्स, और साथ में बी के साथ क्या किया इसने, बी को भी डबल किया और बी की पावर कितनी हो जाएगी, अरे वाई हो जाएगी क्या। ये आपके पास हो गया समीकरण नंबर तीन। याद करो ऐसा एक क्वेश्चन पहले भी हमने किया था। अब जब आपके पास समीकरण बन चुके हैं तो अब आपको क्या करना है, एक्स और वाई की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। मैंने वहां पर आपको लोगों को बताया था कि आप जब भी कैलकुलेट करो तो आप ऐसे समीकरण को ढूंढा करो जहां से एक इजीली कट आउट हो जाए, मतलब वहां से कट जाए वो। तो देखो यहां पर देखो ए की पावर एक्स, ए की पावर एक्स, अगर मैं समीकरण एक में समीकरण दो का भाग लगाऊं तो के और ए की पावर एक्स तो कैंसिल आउट हो जाएगा आपका, अरे होगा नहीं होगा। फिर कौन बचेगा आपके पास, बी बचेगा, तो बी को हम लोग क्या कर सकते हैं, सोल्व कर सकते हैं। तो यहां पर अब मैं क्या बोल रहा हूं कि समीकरण एक में, क्या बोला मैंने, समीकरण एक में समीकरण दो का भाग लगाने पर, समीकरण दो का भाग लगाने पर, ठीक है। अब देखो आप इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करने लग जाओगे ना तो कंपटीशन एग्जाम में आप बहुत आसानी से इसको सोल्व कर लोगे, आपको ये समीकरण लिखने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, आप इजीली क्वेश्चन को देख के भी सोल्व कर सकते हो। ये मैं थोड़ा बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से बता रहा हूँ, तो थोड़ा सा समझते हुए चलना कि बोर्ड में जब क्वेश्चन आए तो उनको कैसे लिखते हुए चलना है अपने को। तो यहाँ पर ये कहानी होगी। अब समीकरण एक क्या था, ये रहा मेरे पास, तो यहाँ पर मैं क्या कर सकता हूँ, आर क्या हो जाएगा आपके पास, समीकरण एक आर डिवाइड बाई, यहाँ पर आपके पास कौन है, अरे टू आर है क्या, इज इक्वल्स टू, यहाँ पर कौन होगा, देखो के और ए की पावर एक्स है तो के और ए की पावर एक्स कैंसिल आउट हो जाएगा, तो आपके पास क्या बचेगा, बी की पावर वाई डिवाइड बाई नीचे क्या बचेगा, टू बी की पावर वाई। अब देखो मैं क्या करूं, यहां पर बी की पावर को क्या कर लेता हूं, टू की पावर वाई बाहर निकाल लेता हूं, तो बी की पावर वाई से बी की पावर वाई भी कैंसिल आउट हो जाएगा, आर से आर कैंसिल आउट हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा, तो आपके पास यहां पर क्या बचेगा, आपके पास यहां पर बचेगा one by two is equals to, नीचे क्या बचेगा, one by two the power y. अरे यही तो बचेगा क्या। अगर देखो मैं इसको ऊपर में लिख दूं, ऊपर में कैसे, मैं इस पूरे के पावर वाई लगा दूं तो बताइए कोई दिक्कत आएगी?
कोई दिक्कत नहीं होगी ना। तो यहाँ से मैं क्या लिख सकता हूँ, इस पूरे को पावर भी क्या लगा सकता हूँ, y लगा सकता हूँ, क्योंकि एक की पावर y भी क्या रहेगा, हमेशा आपके पास एक ही आने वाला है। एक की पावर कुछ भी हो आपके पास क्या रहेगा, वन ही रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मैं इसको क्या लगा दूं, इसको मैं लिख देता हूँ, मैं कंप्लीट की पावर में लगा देता हूँ। तो ये क्या हो गया, वन बाई टू, यहाँ पर वन बाई टू की पावर कितनी है, वन है, इज इक्वल्स टू यहाँ पर कितनी है, वन बाई टू की पावर y है। तो जब आधार समान हो तो घातें क्या हो जाती है, बराबर हो जाती है। तो बताइए यहां से y बराबर कितना आ गया आपके पास, एक आ गया। तो आपने y को तो ढूंढ लिया, अरे ढूंढा है नहीं ढूंढा, तो y बराबर कितना आ गया आपके पास, जरा बताइए, y बराबर आपके पास आ गया एक। तो बताइए कर सकते हो आप आराम से इस क्वेश्चन को। तो यहां से आपने y बराबर निकाल लिया। अब सेम ऐसे क्या x भी निकाल सकते हो क्या, कैसे निकालेंगे? मैंने बोला कि x जब आप निकालो तो आप क्या सोचो, y वाले को कैंसिल आउट करके सोचते हुए चलो कि ऐसा कोई समीकरण दिख जाए जिसमें y वाला ऑटोमेटिक कैंसिल आउट हो जाए। तो ध्यान से देखो, यहां पर समीकरण दो और समीकरण तीन में क्या दिख रहा है आप लोगों को कि यहां पर टू बी की पावर y है, यहां पर भी टू बी की पावर y है, तो ये कैंसिल आउट हो जाएगा दोनों के दोनों। तो मैं क्या कर दूं, समीकरण, अब देखो नेक्स्ट अपने पास क्या होगा, समीकरण दो में, ये समीकरण दो था, इसमें किसका भाग लगा दूं, समीकरण तीन का भाग लगा दूं, या फिर उल्टा करके लिख लो, उल्टा करके लिखना चाहो तो वो भी आराम से कर सकते हो आप लोग। समीकरण तीन में मैं समीकरण दो का भाग लगाऊं, ये देखो मैं उल्टा करके क्यों लिख रहा हूं, थोड़ा कैलकुलेशन आसान हो जाएगा। यहाँ पर आपके पास क्या है, एट आर, तो आठ ऊपर की तरफ रहेगा तो कैलकुलेशन करना थोड़ा सा आसान होगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, समीकरण तीन में, ठीक है, आगे मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पर समीकरण तीन में समीकरण दो का भाग लगाने पर, किसमें, समीकरण तीन में समीकरण दो का भाग लगाने पर, बताइए यहां से आप कर सकते हो क्या? तो अब जरा एक बार पीछे चल के देख लीजिए समीकरण दो क्या है। समीकरण दो आपके पास कितना है, ये रहा टू आर के, समझ रहे हो इस बात को, ठीक है। तो मैं इसको आगे लिख देता हूँ। तो आपके पास समीकरण क्या था जरा उसको देख लो, और समीकरण तीन क्या था आपके पास, आठ आर था, और साथ में दोनों में क्या था, टू टू था। तो अपने को यहाँ पर लिखना है eight R is equals to K, two A की पावर क्या था आपके पास, एक्स था, ठीक है, और टू बी की पावर कितना था, वाई था। इसको डिवाइड करना है समीकरण दो से। समीकरण दो क्या था, टू आर, और साथ में क्या था, ए और बी, ठीक है। तो ये तो हो गया टू आर, और यहाँ पर कितना हो जाएगा, बराबर को मैं थोड़ा नीचे लिख देता हूँ इसको, बराबर यहाँ पर क्या हो जाएगा, डिवाइड बाई के, ए की पावर साथ में क्या रहेगा, एक्स, और टू बी के पावर में क्या रहेगा, वाई। तो देखो यहाँ पर क्या बी से बी कैंसिल आउट हो जाएगा, ये तो कैंसिल आउट हो गया, ठीक है, आर से आर भी चला गया, के से के भी चला गया। अब देखो इसको अगर मैं थोड़ा सा रीअरेंज करके लिखूं तो रीअरेंज करके लिखने पे आपके पास क्या बचेगा, ये तो कितना हो गया, फोर हो गया, अरे टू डिवाइड बाई एट कितना होगा, फोर हो जाएगा ना, इज इक्वल्स टू यहाँ पर ये कितना हो गया, देखो ए की पावर एक्स से ए की पावर एक्स चला जाएगा और टू की पावर क्या बचेगा, एक्स बचेगा। यही तो कहानी होगी। अगर इसको मैं लिखूं तो इसको क्या लिख सकता हूँ, टू की पावर टू लिख सकता हूँ, और यहाँ पर क्या हो गया, टू की पावर एक्स। तो जब आधार बराबर हो तो घातें भी बराबर हो जाती है, तो यहाँ पर एक्स बराबर कितना आ गया, दो आ गया। तो बताइए दोनों चीजें आपने पता कर ली, अरे हाँ है ना, तो यहाँ पर आपने क्या बता दिया कि y बराबर तो हमारे पास कितना आया था, एक आया था, और x बराबर कितना आया था, दो आया था। तो चलो वापस अपना ऑप्शन ढूंढते हैं। Y बराबर तो अपने पास कितना था, y बराबर तो एक था और x बराबर कितना था, दो था। तो जल्दी से बताइए कौन सा ऑप्शन है, कहां पर है, x बराबर दो, x कहां था, a, तो ऑप्शन फोर आ जाएगा आपके आंसर, बता सकते हो क्या? तो दूसरे का आंसर कौन सा हो जाएगा, चौथा। बताइए, कर सकते हो आप आराम से, कर सकते हो ना, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। आराम से इसका स्क्रीनशॉट लेके सॉल्व कर लेना। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास क्या है उसको भी जरा देख लीजिए। यहाँ पर फिर से कहां से आया अपना क्वेश्चन, ये ताप गुणांक थ्योरी से आया। अभी मैंने दो मिनट पहले करना आपको सिखाया था, तो सेम जल्दी से सोल्व करके मेरे को एक बार आंसर कमेंट करके बता दीजिए कि आपको सोल्व कर पा रहे हो इस क्वेश्चन को, ठीक है। तो चलिए आप लोगों ने सोल्व कर रहे होंगे इस क्वेश्चन को, तो हम लोग भी सोल्व कर लेते हैं। देखिए कैसे क्या सोल्व होगा ये। यहाँ पर ये बोल रहा है कि किसी शून्य कोटि की अभिक्रिया के लिए प्रत्येक 10 डिग्री सेल्सियस पर ताप वृद्धि करने पर वेग दो गुना हो जाता है। मतलब सेम वही बात बोली इसने कि 10 डिग्री जब मैं ताप बढ़ा रहा हूं ना तो वेग कितना हो रहा है, दो गुना हो रहा है। मतलब यहाँ पर म्यू का मान कितना दे दिया इसने, दो दे दिया। मैं फॉर्मूले से नहीं कर रहा हूं, इसको डायरेक्ट कर रहा हूं, तो आप देखना फॉर्मूले से आप लोग कर सकते हो आराम से। यदि तापमान 10 डिग्री से बढ़ाकर 100 डिग्री सेल्सियस कर दिया जाए तो अभिक्रिया का वेग हो जाएगा। मतलब पहले कितना था, 10 था, 10 से कहां गया वो, 20, 20 से 30, फिर 40, 50, 60, 70, 80, 90 और कहां पहुंच गया आप, 100 पे। ये तो बोला कि 10 डिग्री से बढ़ाकर कितना कर दिया उसने, 100 कर दिया। तो अब जरा जल्दी से वेग के बारे में बता दो। वेग के बारे में क्या बोलूंगा, अगर यहां पर मेरे पास r था तो यहां पर कितना हो जाएगा, टू आर हो जाएगा, यहां पर फोर आर, एट आर, सोलह आर और यहां पर कितना हो जाएगा, बत्तीस आर, ये कितना हो जाएगा, चौसठ आर. अब बताओ ये कितना हो जाएगा, आठ, एक सौ अट्ठाईस आर, ये कितना हो जाएगा, एक सौ अट्ठाईस का जस्ट डबल, ये सोलह हो जाएगा, चार एक पाँच हो जाएगा और यहाँ पर ये जाएगा दो सौ छप्पन हो जाएगा, दो सौ छप्पन आर और दो सौ छप्पन आर का डबल कितना हो जाएगा, बारह दो दस एक ग्यारह, ठीक है, दो दो चार एक पाँच, कितना हो जाएगा, पाँच सौ बारह आर. तो बताइए पाँच सौ बारह कौन सा हो जाएगा आपके पास, सेकंड ऑप्शन आ जाएगा क्या? तो इस क्वेश्चन को भी आप आराम से कर सकते हो, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन बोर्ड में भी पूछे जाते हैं और आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी पूछे जाते हैं, ठीक है। तो इन क्वेश्चंस को करने के लिए मेरे ख्याल से आप आराम से कर सकते हो। तो चलिए अब हम लोग चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है उसको भी जरा देखिए। यहाँ पर देखो बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, मैंने लास्ट लेक्चर में आपसे डिस्कस भी किया था। क्या डिस्कस किया था कि जब हमारे पास आरएनए समीकरण हो और दो अलग-अलग तापमानों पर दिया हो तो हम लोग उसको कैसे लिखेंगे। यहाँ पर क्या है, आरएनए समीकरण दो अलग-अलग तापमानों पर आपसे लिखवा के पूछा है इसने, तो वो कैसे लिखेंगे उसका एक सिंपल सा फॉर्मूला पूछा गया है, EIPMT 2012 में पूछा गया था। और हाँ, बोर्ड में भी ऐसे एमसीक्यू पूछे जा सकते हैं, ठीक है, फॉर्मूला बेस्ड बोर्ड में एमसीक्यू बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं। तो चलिए इसको हम लोग जल्दी से देख लेते हैं। बताइए आरएनए समीकरण किस किस को याद थी?
याद है क्या? मैंने बताया था दवाई की तरह याद ले लेना, दो दिन ले लेना, आप आराम से याद कर लोगे। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, अपने पास क्या होगा, K is equals to A dot E to the power minus E A by R T, यही होती है क्या आरएनएस इक्वेशन? अरे याद है ना। चलो अब इसका एल एन ले लो, तो यहाँ पर अगर मैं एल एन लूँ तो क्या हो जाएगा, L N K is equals to L N A. अब यहाँ पर एल एन ई की पावर में जो भी होता है वो आगे आ जाएगा, और एल एन ई कितना हो जाता था, वन हो जाता, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, minus E A by R T, यही होता था क्या। अगर इसको मेरे को दो जगह लिखना है, दो जगह कहां पर, जब तापमान टी वन हो, जब तापमान टी वन हो तो वेग नियतांक कितना होगा, के वन होगा, ये तो बोला उसने के वन के टू, हाँ दर नियतांक दे रखा है के वन तथा के टू, और जब तापमान टी टू हो तो कितना हो जाएगा, ये के टू हो जाएगा। अगर ये वैल्यू मैं पुट करूँ तो यहाँ पर के वन और यहाँ पर कितना हो जाएगा, टी वन हो जाएगा। फिर मैंने क्या किया था, समीकरण दो में से समीकरण एक को माइनस किया था, पीछे जाके लेक्चर में जाके देख लेना, मैं डायरेक्ट लिख देता हूँ यहाँ से, आप लोग भी कर सकते हो। दोनों वैल्यूज पुट करने के बाद आपके पास दो समीकरण बनेंगे और दोनों को माइनस करेंगे तो आपके पास क्या बनेगा, L N K two divide by K one is equals to, साथ में क्या रहेगा, एल एन ए से एल एन ए तो कैंसिल आउट हो जाएगा और आपके पास क्या बचेगा, E A by R, E A by R, और ब्रैकेट में क्या रहेगा, one by T one minus one by T two. बताइए क्या याद था आपको ये समीकरण? मैंने उस टाइम में बोला था कि हमारे पास इस समीकरण को अपने याद, अपने को याद नहीं रखना है, अपने को कौन से वाले समीकरण को याद रखना है, जो लॉग वाला फॉर्मूला है ना उसको अपने को ध्यान रखना है। तो बताइए क्या आप इसको लॉग में भी कन्वर्ट कर सकते हो? तो सर बिल्कुल कर सकते हैं। यहाँ पर इसको लॉग में कन्वर्ट करूंगा तो नीचे दो पॉइंट तीन जीरो तीन से भाग लगाना पड़ेगा। बताइए क्या आप ये काम कर सकते हैं क्या आराम से कर सकते हो ना? ठीक है, तो आंसर कौन सा हो जाएगा अपना, आंसर थर्ड हो गया क्या? देखो देखिए, अरे दिख रहा है ना आंसर थर्ड, तो आंसर कौन सा हो जाएगा अपना, यहाँ पर थर्ड हो जाएगा आंसर। बताइए कर सकते हो क्या आप लोग इसको आसानी से कर सकते हो ना? ठीक है, अब हम लोग आगे चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है जरा उसको भी देख लेते हैं। ये बोल रहा है किसी अभिक्रिया के लिए सक्रिय ऊर्जा का निर्धारण निम्न में से किस ग्राफ की ढलान द्वारा किया जा सकता है। अभी जस्ट पीछे मैंने करवाया ना, सेम वो का वो क्वेश्चन ही है, बस इसको थोड़ा सा चेंज करके इसने पूछ लिया कि आपके पास कोई अभिक्रिया है उसकी सक्रिय ऊर्जा का निर्धारण हम लोग कैसे करते हैं, मतलब किस ग्राफ के अकॉर्डिंग करते हैं। तो बताइए आरएनए समीकरण क्या था, अभी अभी लिखा था ना आपने, क्या था, K is equals to, K is equals to A dot E to the power minus E A by R T था क्या आरएनए इक्वेशन। ठीक है, जैसे मैं इसका लॉग एल एन लेता था तो यहाँ पर क्या बन जाता था, L N A sorry L N K is equals to यहाँ बन जाएगा L N A minus E A by R T, यही होता था। मैंने आपको ग्राफ ड्रॉ करना भी सिखाया था इनमें, किसका ग्राफ ड्रॉ करना था अपने को, हाँ अपने को ग्राफ ड्रॉ करना था यहाँ पर L N K versus one by T में अपने को ग्राफ ड्रॉ करना था। तो यहाँ तो कौन था मेरे पास, एल एन के था, और यहाँ पर कौन था, वन बाई टी था। तो जब मैं ग्राफ ड्रॉ करता तो ग्राफ कुछ ऐसा बनता था, और इस ग्राफ की जो ढाल आती थी वो कितनी आती थी, इसी के इक्वल तो आती थी, तो ये कितना हो जाएगा minus E A by R. तो बताइए ढाल किसके बराबर होगी, minus E A by R, और ई ए क्या होती है, संकीर्ण ऊर्जा ही तो होती है। तो इसी ग्राफ का ढाल हमारे पास संकीर्ण ऊर्जा निकालने में काम आता था क्या? तो अब देखो ग्राफ किस किस के बीच में बना, एल एन के और वन बाई टी के बीच में बना। तो देखो एल एन के और वन बाई टी, पहला ही ऑप्शन अपने को दिख गया। तो आंसर क्या हो जाएगा अपने पास यहाँ पर, फर्स्ट। कर सकते हो आराम से इस क्वेश्चन, कर सकते हो ना। सेम ऐसा ही ग्राफ मैंने लॉग में भी बनाया था और आपको होमवर्क के लिए दिया था, तो वहां से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अभी मैं करवाऊंगा भी कुछ क्वेश्चंस वहां से, ओके, तो उसके लिए भी आप लोग तैयार रहना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास है कि जब किसी अभिक्रिया की प्रारंभिक सांद्रता दुगनी हो जाती है तो उसके अर्धायु काल पर असर नहीं पड़ता, तो अभिक्रिया की कोटि क्या होगी? बिल्कुल अच्छा क्वेश्चन है, जरा सोचो इसको आप लोग भी थोड़ा ध्यान से कि अब जब ये वो क्या बोल रहा है कि अभिक्रिया की सांद्रता को इसने क्या कर दिया, दुगना कर दिया, सांद्रता दुगनी कर दी और अर्धायु काल पर कोई फर्क ही नहीं पड़ा। तो इसका मतलब तो ये हुआ कि मेरे पास यहां पर जो टी हाफ लिखा जाएगा, ठीक है, वो क्या होगा, अर्धायु काल की क्या होगा, समानुपाती नहीं होगा। तो यहां पर मैं क्या लिख सकता हूँ, प्रारंभिक सांद्रता पे क्या होगा, प्रारंभिक सांद्रता के घात जीरो के समानुपाती होगा, मतलब ये इस पर निर्भर ही नहीं करता। तो बताइए आप लोग को याद है आपने शून्य कोटि अभिक्रिया के लिए भी टी हाफ लिखा था, मैं वापस से फॉर्मूले लिख देता हूं। शून्य कोटि अभिक्रिया के लिए जो टी हाफ आपने लिखा था वो कितना लिखा था जरा बताइए, याद है क्या सब लोग को? अरे ए नोड बाई टू के होता था क्या? बिल्कुल। तो यहां पर देखो हमारे पास जो टी हाफ है क्या समानुपाती है क्या ए नोड के? मतलब अगर शून्य कोटि अभिक्रिया है तो यहां पर जैसे जैसे मैं प्रारंभिक सांद्रता को बदलूंगा मेरे पास उसका टी हाफ क्या होगा, बदलेगा। दूसरी अभिक्रिया कौन सी थी अपने पास, फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन, ठीक है। फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के लिए आप टी हाफ कैसे लिखते थे, याद है क्या कुछ? फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के लिए आप लोग टी हाफ लिखते थे कि T half is equals to होता था अपने पास 0.693 डिवाइड बाई के होता था क्या? बताइए यहां पर कहीं पर आ रहा है कि प्रारंभिक सांद्रता नहीं आ रही, तो हम लोग बोल सकते हैं कि यहां पर ये होता था समानुपाती होता था ए टू दी पावर जीरो, और ये तो होगा, मतलब इस पर निर्भर ही नहीं करेगा। तो कौन सी अभिक्रिया के लिए हो गया अपने पास, प्रथम कोटि अभिक्रिया के लिए अर्धायुकाल प्रारंभिक सांद्रता पर निर्भर नहीं करता है। तो बताइए कौन सा आंसर हो जाएगा, जल्दी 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 कौन सा आंसर हो जाएगा? अरे आंसर फोर्थ हो जाएगा क्या? बताइए, कर सकते हो आप ऐसे कम? तो चलिए अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग। यहां तक सारी बातें आपको समझ में आई होगी। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अपना क्या है, यहां पर ये बोला कि एक काल्पनिक अभिक्रिया। देखो आजकल ऐसे क्वेश्चन फेवरेट हैं अपने कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स वालों के। क्यों? देखो यहां पर क्या है, एक जटिल अभिक्रिया आपको दे रखी है, उसकी क्या दे रखी है, क्रियाविधि आपको दे रखी है, और फिर क्या पूछा है, अभिक्रिया की क्रियाविधि पूछा आपसे। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, आपको लग रहा है कि टफ क्वेश्चन है, बहुत लंबा लिख दिया तो इतना टफ क्वेश्चन आपको नहीं हो पाएगा। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है। और हाँ, NEET में भी इस क्वेश्चन में गड़बड़ी थी, बाद में कुछ चेंजेस किए गए थे। ओके, तो यहां पर देखो क्या है, यहां पर यहां पर ये दे रखा है कि एक काल्पनिक अभिक्रिया है x2 plus y two gives then two x y, मतलब एक अभिक्रिया है वो जटिल अभिक्रिया है, उसकी कुछ क्रियाविधि नीचे दे रखी है। बात समझिए, मैंने जब भी आपको बोला था कि जटिल अभिक्रिया के लिए हम लोग जो अभिक्रिया का वेग लिखते हैं ना, हमेशा हम लोग लिखते हैं स्लो स्टेप से, मतलब आरडीएस कौन सी होती है अभिक्रिया के लिए, जो मंद अभिक्रिया होती है वही हमारे लिए क्या होती है, आरडीएस होती है। तो जरा बताइए ये आपके लिए क्या आरडीएस का काम करेगा क्या ये पद? बोले सर बिल्कुल करेगा। और मैंने एक बात और बताई थी कि जब भी हमारे पास कोई जटिल अभिक्रिया होती है तो उसकी क्रियाविधि में जो भी पद लिखे जाते हैं वो अपने आप में क्या होते हैं, एक प्राथमिक अभिक्रिया होते हैं। मतलब जो वहां पर रस समीकरणमिति गुणांक होगा वही क्या चला जाएगा अपने पास, वेग की पावर में चला जाएगा। तो जरा बताइए इसके लिए अगर मेरे को वेग लिखना हो तो वेग में क्या लिखूंगा, वेग लिखेंगे हम लोग के, साथ में कौन है आपके पास, एक्स की पावर वन और साथ में कौन है, वाई टू, और y2 की पावर भी कितना हो जाएगा, वन आ जाएगा। अब देखो वेग नियम हम लोग लिखते हैं ना तो उसमें कभी भी हम लोग मध्यवर्ती नहीं लिखते हैं। मध्यवर्ती मतलब जो अभिक्रिया के दौरान बनते हैं वो नहीं लिखते हैं हम लोग, तो जो अभिक्रिया में जो हमारे पास क्रियाकारक होते हैं हम लोग उन्हीं की फॉर्म में लिखने की कोशिश करते हैं। तो देखो यहाँ पर अभिक्रिया क्या थी, x2 और y2। क्या मेरे पास x था क्या अभिक्रिया में? नहीं था। तो मतलब मेरे को क्या करना पड़ेगा, इसको यहाँ से हटाना पड़ेगा। इसको हटाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, बाकी की जो रिएक्शंस है उनकी हेल्प लेनी पड़ेगी। तो जरा देखिए यहां पर देखो एक चीज दे रखी है इसने, साम्य अवस्था, x यही तो दिख रहा है आपको, मतलब मैं x को यहां से हटा सकता हूं। वो कैसे हटाऊंगा उसको जरा देखना। अगर मेरे को लिखना हो इस समीकरण के लिए, इस समीकरण के लिए अगर मेरे को साम्य स्थिरांक लिखना हो, क्या लिखना हो, साम्य स्थिरांक के ई क्यू। बताइए साम्य अवस्था में पढ़ते थे आप लोग, क्या पढ़ते थे कि हमारे पास सबसे पहले तो हम लोग क्या लिखेंगे, उत्पाद की सांद्रता और उनका रसमीकरणमिति गुणांक पावर में डिवाइड बाई हम लोग क्या लिखते थे फिर क्रियाकारक की सांद्रता और साथ में क्या होता था उनका रसमीकरणमिति गुणांक उनकी पावर में। तो जरा बताइए यहाँ पर उत्पाद कौन है, अरे एक्स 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 ही तो उत्पाद, तो मैं इसको टू एक्स भी लिख सकता हूँ क्या? बिल्कुल लिख सकता हूँ। तो यहाँ पर किसकी सांद्रता की बात करेंगे हम लोग, एक्स की सांद्रता। रसमीकरणमिति गुणांक दो है तो कहाँ चला जाएगा, पावर में, डिवाइड बाई यहाँ पर कौन है, एक्स टू है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये एक्स टू हो जाएगा और इसकी पावर कितनी हो जाएगी, वन। तो यहां से अगर मेरे को एक्स की वैल्यू निकालनी हो तो यहां से एक्स की वैल्यू क्या होगी जरा बताइए ध्यान से। देखो देखो क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर यही तो करना पड़ेगा, इसको इधर भेज दूं और इसका अंडर रूट ले लूं बाकी बचा उसका, तो मेरे पास किसकी वैल्यू हो जाएगी, एक्स की। तो यहां से मैं लिखूं x is equals to क्या हो जाएगा मेरे पास, k E Q under K E Q साथ में क्या रहेगा एक्स टू और दोनों का क्या हो जाएगा अंडर रूट। बताइए क्या आपने x की वैल्यू निकाल दी? अब ये वैल्यू निकाल के कहां पुट कर दूं, अपने वेग नियम में पुट कर देते हैं। तो चलिए हमारे पास वेग क्या बन जाएगा जरा बताइए, वेग इज इक्वल्स टू हो जाएगा, देखो अंडर रूट है तो क्या मैं इसको एक बटा दो लिख सकता हूं क्या? बिल्कुल लिख सकता हूं। तो यहां से मेरे पास क्या हो जाएगा, k multiply by K E Q की पावर एक बटे दो। देखो दोनों कांस्टेंट में इसको नया कांस्टेंट नाम दे सकता हूं। यहां पर क्या हो जाएगा मेरे पास, यहां पर हो जाएगा x, क्या हो जाएगा x to the power एक बटे दो, साथ में क्या रहेगा आपके पास y to the power एक। बताइए क्या आप ये काम कर सकते हो? बोले सर बिल्कुल कर सकते हैं। और यहां से मैंने आपको एक चीज और सिखाई थी। अब देखो यहां पर हमारे पास वेग नियम में क्या दोनों क्रियाकारक आ गए क्या, एक्स और वाई। अब देखो अगर अभी भी कोई मध्यवर्ती आ रहा था ना, फिर मैं उसको भी हटाने की कोशिश करता तो उसके लिए मैं हो सकता है तीसरे समीकरण को काम में लेना पड़ता, लेकिन यहाँ पर अपने पास मध्यवर्ती नहीं है और उस लेवल पे क्वेश्चन पूछे भी नहीं जाएंगे जेई, जेई या जेईई मेन या NEET में। ओके, बोर्ड में भी नहीं पूछे जाएंगे, बोर्ड में ऐसे सिंपल क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। तो यहाँ पर देखो मेरे पास यहाँ पर क्या वेग नियम मैंने लिख दिया, और वेग नियम में हम लोग क्या बोलते थे कि सर वेग नियम में जो भी सांद्रता की घातें होती ना वही हमारे पास किसको डिनोट करती है, कोटि को डिनोट करती है। तो जरा बताइए यहां पर अगर आपके पास ये वेग नियम है तो यहां पर इसकी कोटि कितनी हो जाएगी? कोटि को क्या हम लोग एन से रिप्रेजेंट करते थे क्या? बोले बिल्कुल रिप्रेजेंट करते थे। तो यहां से एन बराबर मैं क्या बोलूंगा, इसकी घात कितनी है एक बट्टे दो, तो ये हो गया एक बट्टे दो प्लस इसकी घात कितनी है एक, तो कितना हो जाएगा बताइए, आधा और एक डेढ़ हो जाएगा क्या? तो हम लोग बोलेंगे 1.5 क्या आ जाएगी इसकी कोटि आ जाएगी। तो जल्दी से बताइए आंसर कौन सा होगा, बताइए बताइए। अरे थर्ड आंसर हो जाएगा ना, बिल्कुल हो जाएगा। देखो इतने सिंपल क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में। तो चलिए बताइए यहां तक कोई दिक्कत है आप लोगों को? कोई दिक्कत नहीं है ना? तो चलिए हम लोग चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है अपने पास? नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आपके पास एक प्रथम कोटि की अभिक्रिया की विशिष्ट अभिक्रिया दर, विशिष्ट अभिक्रिया दर का मतलब है कि मतलब आपको उसने के का मान दे दिया, ओके है। अभिक्रिया की अभिक्रिया में क्रियाकारकों की 20 ग्राम को 5 ग्राम तक कम होने में कितना समय लगेगा? सेम ऐसा ही क्वेश्चन आपके NCERT में है, अगर आपने ढंग से देखा हो तो, और मैंने करवाया भी था लास्ट टाइम जब मैंने लेक्चर सॉल्यूशन करवा रहा था, मतलब रिवीजन सेशन में हमने किया भी था जब प्रथम कोटि अभिक्रिया की थी। बताओ यहां पर आपके पास के कितना दे दिया उसने, के दे दिया आपको उसने 10 की घात माइनस दो सेकेंड इनवर्स। चलो मान लिया। प्रारंभिक सांद्रता कितनी दे दी उसने, देखो यहां पर एक ही बीकर में हो रहा है तो आयतन क्या हो जाएगा दोनों के लिए सेम होगा, तो सांद्रता अगर मैं देखो ग्राम में वेट है उसको मैं क्या मान के चल सकता हूँ, सांद्रता मान के चल सकता हूँ। तो यहाँ पर कितना हो जाएगा मेरे पास, ये 20 ग्राम हो जाएगा, ठीक है, ग्राम की भी वहां पर कैंसिल आउट होने वाले होगी अपने पास। और 80 कितना हो जाएगा, 5 ग्राम हो, कम होने तक, मतलब 5 ग्राम रहेगी, मतलब फाइनल जो कॉन्सेंट्रेशन है, जो वेट है वो कितना रहेगा, 5 ग्राम रहेगा। तो ये कहानी होगी। फर्स्ट ऑर्डर के लिए हमें क्या निकालना है, कितना समय लगेगा, तो टी बराबर क्या होता था, टी बराबर होता था 2.303 डिवाइड बाई के, और साथ में क्या होता था लॉग, अरे क्या होता था बताइए, ए जीरो डिवाइड बाई क्या होता था, ए टी होता था क्या, याद है ना सबको, ठीक है, फॉर्मूला बहुत अच्छे से याद हो गया था आप लोगों को, ठीक है। यहां पर अगर मैं वैल्यू पुट करूं, जरा देखिए वैल्यू अगर हम लोग पुट करते हैं तो टी तो हमें कैलकुलेट करना है, तो टी को तो मैं ऐसे कैसे रख देता हूं, 2.303 है डिवाइड बाई के कितना हो गया, 10 की घात माइनस दो हो गया क्या, तो लिख देते हैं इसको, ये कितना हो गया 10 की घात माइनस दो। लॉग में कितना रहेगा आपके पास, लॉग में आपके पास रहेगा 20 प्रारंभिक सांद्रता 20, बाद में कितनी रही 5, तो ये कितना हो जाएगा 4 हो जाएगा क्या। और log 4 को आप क्या लिख सकते हो, log 2 की घात 2 लिख सकते हो क्या, बात समझ में आ रही है। और log 2 का मान तो आपको याद ही है, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा 2.303 डिवाइड बाई 10 की घात माइनस दो, ये कितना हो जाएगा log 2 की घात 2, 2 की घात 2 आगे आ जाएगा तो, और log 2 का मान कितना होता है 0.3010 होता है, तो मैं 0.3 मान के चल लेता हूं तो अपना काम हो जाएगा यहाँ से। तो ये कितना हो जाएगा, इसको अगर ऊपर भेजूं तो ये कितना हो जाएगा 2.303 गुणा 100, अरे 2 ऊपर जाएगा तो 100 ही तो हो जाएगा ना, ठीक है, साथ में गुणा 2 और गुणा 0.3, यही कहानी होगी। तो जरा आप इसको जल्दी से सोल्व कर लीजिए। सोल्व करने पे देखो हमारे पास क्या आ जाएगा, देख लेते हैं। ये 100 हुआ तो कितना हो जाएगा 230.3, ठीक है, ये कितना हो जाएगा गुणा 0.6। बताइए क्या सोल्व कर सकते हो क्या आप इसको? जल्दी से सोल्व करके आंसर कमेंट कीजिए, जल्दी कीजिए। यहां पर इसको सोल्व करने पे आंसर कितना आ रहा है, कर लिया होगा आप सब लोगों ने, कर लिया ना। तो ये आंसर आपके पास आएगा 138 के आसपास, तो आंसर हमारा फर्स्ट हो जाएगा, कितना हो रहा है ये 138 सेकंड, ठीक है। तो आंसर कौन सा हो जाएगा अपने पास, फर्स्ट आंसर। बताइए कर सकते हो क्या आप आराम से कर सकते हो ना, कोई दिक्कत? हाँ, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। चलिए नेक्स्ट चलते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है जरा उसको भी देख लीजिए। जब अभिक्रिया, देखो थ्योरेटिकल क्वेश्चन है, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, उसको भी जरा देख लीजिए। जब अभिक्रिया की प्रारंभिक सांद्रता को दुगना कर दिया जाए, मतलब ए से मैं कहां पहुंच गया, अब टू ए पर पहुंच गया, ठीक है। तो शून्य कोटि की अभिक्रिया के लिए अर्धायु काल, अब देखो अर्धायु काल पूछा है, अभी भी मैंने थोड़े टाइम पहले बताया था आप लोग को, शून्य कोटि अभिक्रिया का टी हाफ क्या होता है, अरे ए नोड बाई टू के होता है क्या। चला देखो ए नोड को इसने क्या कर दिया, जस्ट डबल कर दिया, तो यहाँ पर क्या दो आ जाएगा, तो टी हाफ भी क्या हो जाएगा, जस्ट डबल हो जाएगा। तो मैं नीचे लिख देता हूँ कि टी हाफ हमारा क्या होता है, समानुपाती होता है ए नोड के, तो जितना ए नोड बढ़ाऊंगा उतना ही मेरे पास क्या होगा, टी हाफ बढ़ जाएगा। दुगना करूंगा तो टी हाफ भी क्या हो जाएगा, दुगना। तो बताइए कौन सा आंसर है, आधा होता है, नहीं गलत है। अपरिवर्तित होता है, नहीं परिवर्तित तो होता है। तिगुना हो जाता है, नहीं गलत है। कितना होता है, दुगना होता है। तो अपना कौन सा आंसर हो जाएगा, आंसर फोर हो जाएगा क्या, बताइए। बिल्कुल सिंपल सिंपल क्वेश्चन से आप मेरे ख्याल से इजीली सोल्व कर सकते हैं इन क्वेश्चंस को। ओके, तो चलिए अब हम लोग चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास क्या है जरा देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास अभिक्रिया वेग से रिलेटेड है, जो हम लोग पहले लेक्चर में कवर करके चले थे। वहां पर मैंने आपको अभिक्रिया वेग लिखना सिखाया था, वहां पर हमने दोनों वेग लिख के देखे थे, तात्क्षणिक वेग को भी लिखना सीखा था। उसके बाद <coughs> सॉरी, उसके बाद हमने क्या सीखा था, औसत वेग को भी लिखना सीखा था। तो चलिए हम लोग इसको सोल्व कर लेते हैं। यहां पर क्या आने वाला है उसको जरा देखिए। यहां पर मैं बोलूं कि मेरे पास क्या है, एक अभिक्रिया है। क्या इस अभिक्रिया की हम लोग वेग लिख सकते हैं, तात्क्षणिक वेग? तो क्या लिखेंगे हम लोग यहाँ पर, हम लोग लिखेंगे R O R. R O R तो जानते हो ना क्या होता है, हाँ, अभिक्रिया का वेग, रेट ऑफ रिएक्शन। तो ये किसके बराबर हो जाएगा, एन टू। क्या क्रिया कारक है क्या, माइनस आएगा, एक बटे एक डी N two divide by क्या रहेगा, डी टी रहेगा, इज इक्वल्स टू, अब कौन बचा, एच टू, एच टू भी क्रियाकारक है तो माइनस एक बटे तीन D H two divide by क्या हो जाएगा, डी टी हो जाएगा, इज इक्वल्स टू, अब कौन है आपके पास, उत्पाद है, तो उत्पाद के लिए क्या रहेगा, प्लस एक बटे दो, ओके, और साथ में क्या रहेगा, D N H three divide by क्या हो जाएगा, डी टी। बताइए ये वेग नियम आप लोग लिख सकते हैं क्या इस अभिक्रिया के लिए, लिख सकते हो आराम से। ओके, तो अब अपने ऑप्शंस को मैच करते हुए चलते हैं, ऑप्शन क्या बोलते हैं उनको जरा देख लेते हैं हम लोग। तो हमारे पास देखो सबसे पहला ऑप्शन क्या बोल रहा है कि minus one by three D H two, बिल्कुल सही है, minus one by three D H two, ये किसके बराबर है, one by two D N H three divide by D T. देखो साथ में देखो माइनस, क्या माइनस के बराबर है क्या, नहीं, ये किसके बराबर है, प्लस के बराबर है। तो पहला ऑप्शन क्या हो गया अपना, गलत, कट जाएगा ये, ठीक है। नेक्स्ट देखो minus D N two divide by D two, बिल्कुल सही है, minus D N two divide by D T है, ये किसके बराबर है, twice of N S three divide by D T के बराबर है क्या, नहीं, ये किसके बराबर है, एक बटे दो के बराबर है, ना कि ये दो के बराबर है, तो ये एक ऑप्शन भी कट गया। थर्ड ऑप्शन को चेक करो, minus D N two divide by D T, बिल्कुल सही है, minus D N two divide by D T is equals to one by two, देखो प्लस का है यहाँ पर, इसने लिखा नहीं है लेकिन हम लोग क्या मान के चलेंगे, प्लस का मान के चलेंगे, plus one by two D N S three divide by D T, तो plus one by two, one by two D N S three by D T, बिल्कुल सही, ये अपना ऑप्शन क्या हो गया, सही हो गया। अब चलो फोर्थ ऑप्शन को भी देख लो, three D H two, three D H two नहीं है, यहाँ पर क्या होने वाला है अपने पास, माइनस होने वाला है, ठीक है, लेकिन साथ में देखो अमोनिया है तो यहाँ पर हाँ एक माइनस आपके पास दिखेगा, तो ये ऑप्शन भी अपना क्या हो गया, कट गया। यहाँ पर कितना होना चाहिए था इसको, माइनस वन बाई थ्री होना चाहिए था, और यहाँ पर कितना होना चाहिए था, वन बाई टू होना चाहिए था, तो ये ऑप्शन भी क्या हो गया अपने पास, कट गया। तो आंसर कौन सा हो गया आपके पास, आंसर हो गया थर्ड। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन, और बोर्ड में भी एमसीक्यू में ऐसे क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं, उसके लिए तैयार रहना आप लोग, ओके। और मेरे ख्याल से अब आपके पास ऐसा क्वेश्चन कहीं पर भी दिखेगा आप उसको छोड़ के नहीं आओगे कभी भी, चाहे वो बोर्ड में आपको दिखे चाहे आपको कॉम्पिटेटिव एग्जाम में आपको दिखे। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन फिर से एक अच्छा क्वेश्चन है आपके लिए। इस क्वेश्चन को भी मैं दो तरीके से करना सिखाऊंगा। अदरवाइज मैंने एक तरीका तो पहले आपको सिखाई दिया, अभी जैसे हमने मेरे ख्याल से सेकंड या थर्ड क्वेश्चन देखा था वहां पर सेम पैटर्न पे क्वेश्चन था। अब इसको थोड़ा सा देखो हम लोग जल्दी जल्दी करना सीखेंगे, ठीक है, डायरेक्ट एग्जाम में कैसे करेंगे वो मेथड आपको मैं करना सिखाऊं। बोर्ड के मेथड से तो मैंने आपको सिखाई दिया। चलिए जो भी चीजें दे रखी है ना उसके हिसाब से पहले तो आप इक्वेशन बनाया करो, फिर इक्वेशन को हम लोग काटा पीटी वहीं पर कर लेंगे। यहां पर बोलो देखो टू ए और बी के साथ दे रहा है, अभिक्रिया की प्रारंभिक वेग कितनी है, ये है। बताओ अगर अभिक्रिया के लिए मेरे को वेग लिखना हो तो वेग में क्या लिखूंगा, वेग बराबर यही तो लिखूंगा के जो क्रियाकारक है उनकी पावर एक्स और दूसरा क्रियाकारक है उसकी पावर वाई।
यही तो लिखूंगा मैं वेग इसके लिए वेग नियम से, ठीक है, मैंने वेग लिख दिया। अभी इस टाइम इसका वेग कितना है, 0.3, मतलब यहां पर मैं वेग की जगह क्या लिख सकता हूं, वेग की जगह मैं लिख सकता हूं 0.3। बताइए आपके पास ये इक्वेशन फर्स्ट बन गया, बोले सर बिल्कुल बन गया। आगे क्या बोल रहा है, ए तथा बी दोनों की सांद्रता दुगनी करने पर वेग हो जाता है 2.4। मतलब वेग 2.4 कब हो जाता है, जब मैं क्या कर दूं, ए को तो 2a कर दूं और बी को भी क्या कर दूं, 2b कर दूं। ये हो गया इक्वेशन 2, बोला उसके अकॉर्डिंग लिख दिया ना, ठीक है बिल्कुल सही है। आगे क्या बोल रहा है, अकेले ए की सांद्रता दुगनी करने पर वेग 0.6 हो जाता है, मतलब ये कितना हो जाता है, 0.6 हो जाता है। कब होता है, जब अकेले ए के साथ कुछ ना कुछ छेड़खानी करते हैं, मतलब डबल करते हैं उसको, तो ये कितना हो गया, एक्स हो गया। और यहाँ पर बी को तो क्या रखा है इसने, एज इट इज रखा है, और हमारे पास क्या बन गया, क्या समीकरण नंबर 3 बन गए तीन समीकरण। अब देखो इन्हीं तीन समीकरण से हम लोग इसको जल्दी जल्दी सोल्व करेंगे। जल्दी जल्दी तरीका मैंने आपको बताया था, आपको क्या करना है, आपको तो ऐसे समीकरण लेने हैं जिनमें से एक कैंसिल आउट हो जाए कैसे भी करके। और ये मान के चलना NEET और जेईई मेन में अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है ना, तो मैक्सिमम कंडीशन पे, बोर्ड में भी ये मान के चलो मैक्सिमम कंडीशन पे एक आपके पास कैंसिल आउट हो रहा होगा। ओके, तो चलो देखो यहाँ पर अब मैंने को क्या करना है, बी की पावर एक्स और बी की पावर एक्स यहां यहां दिख रहा है, तो इन दोनों को मैं क्या करूं, डिवाइड कर दूं, तो बी की पावर एक्स से बी की पावर एक्स कैंसिल आउट हो जाएगा, सॉरी वाई है, बी की पावर वाई से बी की पावर वाई कैंसिल आउट हो जाएगा। तो मैं क्या लिखता हूं, समीकरण 3 डिवाइडेड बाई, ठीक है परसेंटेज लग रहा होगा ये सबको, मैं इसको डिवाइड कर लेता हूं, डिवाइड बाई समीकरण नंबर 1। अब क्या करना है, 3 में समीकरण 1 का भाग लगाना है, तो देखो 0.6 डिवाइड बाई यहां पर कितना बचेगा, 0.3 इज इक्वल्स टू, क्या के से के कैंसिल आउट हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा, बी की पावर वाई से बी की पावर वाई कैंसिल हो जाएगा, और यहां पर क्या बचेगा, ए की पावर एक्स से ए की पावर एक्स भी कैंसिल हो जाएगा, लेकिन नीचे क्या बचेगा मेरे पास, सॉरी ये ऊपर की तरफ लिखूंगा मैं, समीकरण 3 को ऊपर लिख रहा हूं, तो ये कितना हो जाएगा, 2 की पावर कितना है एक्स डिवाइड बाई क्या रहेगा 1। यही कहानी होगी। जल्दी से देखो ये प्रैक्टिस से चीजें आएंगी, अगर आप लोग भी सोल्व करने लगोगे ना प्रैक्टिस से तो ऐसी चीजें आप इजीली लिख सकते हो। अब देखो ये कितना हो जाएगा, क्या दो बार जाएगा क्या, तो यहाँ पर 2 की पावर 1 है और यहाँ पर 2 की पावर कितना है, एक्स है। मैंने क्या बताया था, जब भी आपके पास पावर सॉरी घात क्या बोलो, जब भी आपके पास आधार सेम हो तो घातें क्या हो जाती है, बराबर हो जाती है। तो यहाँ पर x बराबर कितना आ गया बताइए, 1 आ गया क्या, मतलब एक x के सापेक्ष कौन सी अभिक्रिया है, ये प्रथम कोटि की अभिक्रिया है। चलो ये पहला काम हमने कर लिया। दूसरा काम किसके लिए कर लेते हैं, b के लिए करते हैं। B में भी सेम ऐसे ही देखो, a को कैंसिल आउट करना अपने को, तो देखो यहां पर a दिख रहा है क्या, इन दोनों समीकरण में a दिख रहा है, तो क्या कर दूं मैं, समीकरण 2 में समीकरण 3 का भाग लगा देता हूं, मतलब 2 में किसका भाग लगा रहा हूं, समीकरण 3 का भाग लगा रहा हूं। तो जरा देखो अगर ऐसे भाग आप लगाओगे तो क्या यहां पर आप इसको कर सकते हो क्या इजीली, देखो देखो इसको, यहाँ पर मेरे पास क्या है, दो भाग तीन है, अगर दो कौन सा है, ये रहा, यहाँ पर 2.4 है, बिल्कुल 2.4 है, डिवाइड बाई नीचे कितना है, 0.6 है, इज इक्वल्स टू, यहाँ पर क्या होगा, के से तो के कैंसिल आउट हो जाएगा और ए से ए कैंसिल आउट हो जाएगा, बी वाई से बी वाई कैंसिल आउट हो जाएगा और यहाँ पर क्या बचेगा, 2 की पावर वाई बचेगा। बताइए कर सकते हो? इसको जब मैं कट करूंगा तो ये कितनी बार जाएगा, 4 टाइम्स होगा, तो ये 4 हो गए, ये 2 की पावर हो गया वाई, तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, 2 की घात 2 लिख सकता हूँ और ये कितना हो जाएगा, 2 की घात वाई। जब आधार बराबर हो तो घातें क्या हो जाती है, बराबर हो जाती है, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, y इक्वल्स टू 2 आ गया क्या, बताइए। तो y किसके लिए था, b के लिए, और x किसके लिए था, a के लिए। तो चलो अब ऑप्शंस को पढ़ते हुए चलते हैं। ऑप्शन क्या बोल रहा है अपना, पहला ऑप्शन बोल रहा है कि ए के संदर्भ में 2, मतलब अभिक्रिया की कोटि ए के सापेक्ष कितनी बता रहा है ये 2, नहीं ए के सापेक्ष तो कितनी आ रही है हमारे पास, 1 आ रही है, तो ये ऑप्शन भी क्या हो गया, कट गया। बी के संदर्भ में 2, ठीक है बिल्कुल सही। देखो बी की पावर में कौन था, वाई, और वाई का मान कितना आ रहा है, 2, तो यहां पर हम लोग क्या बोलेंगे, बी के संदर्भ में कितनी है, 2 है, बिल्कुल सही है। अभिक्रिया की कुल कोटि, कुल कोटि मतलब वेग नियम में जितने भी लोग लिखे हैं सबको जोड़ दो, पावर को जोड़ दो, तो यहां पर कितना था, एक, ए की पावर तो कितनी थी, 1 थी, और बी की पावर कितनी थी, 2 थी, तो 2 और 1 कितना होगा, 3 ही तो होगा, मतलब ये ऑप्शन भी कट गया अपने पास, ठीक है। बी की कोटि 1 है, नहीं बी की कोटि 1 नहीं है, क्योंकि बी की कोटि कितनी बोल दी अभी अपन, अभी अभी अपन ने 2 बोल दी। तो बताइए कर सकते हो क्या आप ऐसे क्वेश्चंस को आराम से? मेरे ख्याल से बहुत आराम से आप ऐसे क्वेश्चंस को कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्या है, हम्म टू एक्स गिव्स देन वाई, यदि x की सांद्रता 0.2 m है तथा टी हाफ कितना अपने पास 6 आवर है, मतलब इसने क्या दे दिया अपने को, एक तो टी हाफ दे दिया और x की सांद्रता दे दी। यह मानते हो कि अभिक्रिया शून्य कोटि की है तो x की सांद्रता 0.5 से 0.2 तक होने के लिए कितने समय की आवश्यकता होगी। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है और मजेदार क्वेश्चन है, उसको भी देखना। यहां पर देखो इसने क्या बोला अपने को, जो जो चीजें दे रखी है उनको देख लेते हैं एक बार। टी हाफ इसने बोल दिया कितना है हमारे पास, सिक्स एच आर है। कब? जब प्रारंभिक इसकी सांद्रता कितनी है, 0.2 एम है। तो जरा एक बार बताओ टी हाफ किसके बराबर होता है इसका, अरे ए नोड बाई टू के के बराबर होता है क्या? तो बताइए क्या आप यहां से इजीली के का मान निकाल सकते हैं क्या? बोले सर बिल्कुल निकाल सकते हैं। तो ये कहाँ चला जाएगा, ये यहाँ आ जाएगा, ये इधर आ जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा 0.2 डिवाइड बाई 2 मल्टीप्लाई बाई 6। यही तो कहानी होगी, अरे यही होगी ना कहानी। तो जरा आप देखिए अगर मैं इसको करूं, यहां से अगर मेरे को इसको सोल्व करना हो तो नीचे कितना आ जाएगा, 10 आ जाएगा, और 2 से 2 कैंसिल आउट हो जाएगा क्या, तो 2 से 2 कैंसिल आउट होगा, तो यहाँ पर क्या बचेगा, मैं इसको डायरेक्ट लिख देता हूं, यहाँ पर मेरे पास होगा एक बटे साठ। बताइए यही आ जाएगा क्या मेरे पास, किसका मान, के का मान, कर सकते हो आराम से, ठीक है। अब आगे क्या बोल रहा है कि सांद्रता, मतलब इसने प्रारंभिक सांद्रता कितनी बोली अभी, इसने बोला 0.5, और कुछ समय बाद सांद्रता एटी कितनी बोली इसने, 0.2। बताइए यही तो बोला है। अब यहां पर बताओ शून्य कोटि अभिक्रिया के लिए मेरे को टाइम निकालना है, तो मैंने आपको समीकरण लिखना सिखाया था, वहां पर क्या लिखना सिखाया, सिखाया था, हम लोग इसको एक ही फॉर्म में लिख सकते हैं, आर की फॉर्म में भी। हमने लिखा था R T is equals to क्या लिखा था, R naught minus K T. बताइए कितने लोगों को ये समीकरण याद है? याद है ना सबको? ठीक है, शून्य कोटि अभिक्रिया के लिए जब हम लोगों को क्या निकालना हो, प्रारंभिक सांद्रता और कुछ समय बाद सांद्रता में संबंध अगर लिखना हो तो वो इस समीकरण से लिखा जाता है। यहाँ पर जो वैल्यूज है उनको लिखते हुए अपना क्वेश्चन को सोल्व करते हैं। जरा बताइए आर टी का मान कितना आएगा, 0.2 is equals to R naught का मान कितना है 0.5 माइनस के का मान कितना है एक बटे साठ मल्टीप्लाई बाई टी हो जाएगा क्या। ये इधर आएगा तो ये कितना हो जाएगा माइनस, देखो इधर आके माइनस का होगा तो ये कितना बचेगा माइनस जीरो पॉइंट तीन इज इक्वल्स टू यहाँ पर कितना होगा माइनस एक बटे साठ गुणा टी, माइनस से माइनस कैंसिल आउट हो जाएगा, साठ इधर आएगा तो कितना हो जाएगा T is equals to zero point तीन गुणा साठ होगा क्या, पॉइंट हटेगा और टी इक्वल्स टू कितना आ जाएगा अट्ठारह एच आर आ जाएगा क्या। बताइए टी का मान कितना आ गया अपने पास, अट्ठारह आ गया क्या। तो कौन सा ऑप्शन दिख रहा है आप लोग को, अट्ठारह, पहला ही ऑप्शन दिख रहा है क्या। कर सकते हो आप इजीली इस क्वेश्चन को, कर सकते हो ना आराम से। बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन था। आपको जो पहले प्रारंभिक सांद्रता दी है उससे हमें क्या निकालना था, अभिक्रिया का के निकालना था। अगर के आपने निकाल लिया तो फिर हम लोग को समीकरण पता था जिससे हम लोग इजीली क्या कर सकते हैं, टाइम निकाल सकते हैं। बताइए कर सकते हो आप ऐसे क्वेश्चंस को, कर सकते हो ना। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग चलते हैं। अपना नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि अभिक्रिया वेग में अभिकारकों की सांद्रता में वृद्धि करने पे परिवर्तन होगा। ठीक है, टक्कर सिद्धांत से क्वेश्चन है। यहाँ पर ये क्या बोल रहा है कि हमारे पास सपोज करो पहले अगर अभिकारक ए था तो ए से अब मैं कहाँ जा रहा हूँ, ए से मैं उनमें वृद्धि कर रहा हूँ, कितनी भी वृद्धि कर सकता हूँ मैं। ए था, ए से मैं सपोज करो टू गुना, दो गुना हो गया, तीन गुना हो गया, दो तीन चार पांच, कुछ भी कर सकता हूँ मैं वहां पर उनके, मतलब क्या कर रहा हूँ, सांद्रता में वृद्धि कर रहा हूँ। अब देखो पहले अगर सपोज करो आपके पास एक कंटेनर था, इसमें अभी दस अणु किसके थे, मैं ये मान के चल रहा हूं कि इसमें कितने अणु थे, दस अणु ए के थे। तो बताओ यहाँ पर क्या दस अणु ही टक्कर कर रहे होंगे क्या, बोले बिल्कुल कर रहे होंगे, और उनका एक फिक्स नंबर होगा। ठीक है, अब मैं यहाँ पर कर दूं सौ अणु, कितने कर दूं, सौ अणु। तो बताओ अब उनके बीच में जो टक्कर होने वाली है क्या उन टक्करों की संख्या बढ़ जाएगी क्या? बोले सर बिल्कुल बढ़ जाएगी। तो चलो अब हम क्वेश्चन को सोल्व करना स्टार्ट करते हैं। दहली ऊर्जा, दहली ऊर्जा तो क्या होती है आपके पास, अभिक्रिया के लिए क्रियाकारकों को क्रिया करने के लिए, रिएक्शन में पार्टिसिपेट करने के लिए वो मिनिमम ऊर्जा होती है जिसके पास क्या होती है, टक्कर क्या होती है, प्रभावी टक्कर बन जाती है। तो ये तो रिएक्शन प्रोफाइल तो हमेशा क्या रहेगा हमारे पास अभिक्रिया के लिए सेम रहेगा, मतलब अभिक्रिया की दहली ऊर्जा में तो कोई परिवर्तन नहीं होगा। तो यहाँ पर हम लोग बोलेंगे कि हमारे पास ऑप्शन फर्स्ट क्या हो जाएगा, कट जाएगा। क्यों? क्योंकि ग्राफ में जो हमारे पास ऊर्जा रहेगी वो तो हमेशा फिक्स ही रहेगी ना, तो यहाँ पर अभिक्रिया की दहली ऊर्जा में कोई परिवर्तन नहीं होगा क्रियाकारक बढ़ाने से, तो ये तो कट गया। संघट्य आवृत्ति में वृद्धि, संघट्य आवृत्ति क्या होता था, जेड होता था क्या, जेड क्या होती थी, अणुओं के बीच में टक्कर होती थी, बिल्कुल होती थी। अगर मैं सांद्रता बढ़ा रहा हूं मतलब अणुओं की संख्या ही तो बढ़ा रहा हूं, और अगर अणुओं की संख्या बढ़ रही है तो वहां पर टक्कर भी क्या होंगी, बढ़ेंगी। तो अपना आंसर क्या हो गया, सेकंड अपना आंसर हो गया। बताइए, कर सकते हो ऐसे क्वेश्चन को आराम से? आगे संकीर्ण ऊर्जा दे रखी है, जब देखो दहली ऊर्जा फिक्स है तो यहाँ से यहाँ तक की ऊर्जा भी तो फिक्स ही रहेगी, संकीर्ण ऊर्जा भी फिक्स ही रहेगी। अभिक्रिया की उष्मा, अभिक्रिया उष्मा, अगर ये उष्मा छोप, उष्मा शोषी है तो यहाँ से यहाँ तक की रहेगी और उष्मा शोषी है तो नीचे से निकल जाएगा, वो भी हमारे पास क्या रहने वाली होगी, सेम रहने वाली होगी। तो यहाँ पर हम लोग बोल सकते हैं किसमें वृद्धि होगी, संघट्य आवर्ती में वृद्धि होगी। बताइए, कर सकते हो इस क्वेश्चन को भी आराम से? ओके, तो चलिए अब अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है उसको भी हम लोग देख लेते हैं। ये बोला प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए वेग स्थिरांक, मतलब यहाँ पर क्या दे रखा है आपके पास, एक प्रथम कोटि की अभिक्रिया है उसके लिए आपको के दे रखा है। बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है, इसको भी आप इजीली कर सकते हो। और जहां तक मेरे को याद आ रहा है मैंने शायद ये क्वेश्चन आपको पहले भी करवा दिया था लेक्चर में, कोई बात नहीं फिर से देख लेते हैं। यहाँ पर के कितना दे रखा है, four point six zero six into ten to the power minus three second inverse. Okay बिल्कुल मान लिया, ठीक है। उसके बाद ये बोल रहा है कि अभिकारक को दो ग्राम से 0.2 ग्राम, मतलब ए नोड आपके पास, चलो आर नोड की फॉर्म में लिख लेते हैं, आर नोड आपके पास कितना है, 0.2 ग्राम है, और आर टी आपके पास कितना है, 0.2 ग्राम है। यहां तक होने में कितना समय लगेगा इसने ये पूछा है। क्या प्रथम कोटि अभिक्रिया का है? बिल्कुल प्रथम कोटि। तो T इक्वल्स टू कितना होगा, 2.303 डिवाइड बाई के, और साथ में लॉग में क्या रहेगा, R zero divide by R T, यही तो होगा, याद है ना आपको फॉर्मूला? ठीक है, तो चलिए यहां से अगर मैं वैल्यू पुट करता हूं तो वैल्यू पुट करने पे मेरे पास कितना आएगा, two point three zero three divide by four point six zero six into ten to the power minus three है क्या? बिल्कुल ये माइनस थ्री हो जाएगा, और साथ में आपके पास क्या रहेगा, लॉग। लॉग यहाँ पर वैल्यू कितनी है, दो बटे जीरो पॉइंट दो, तो वो काटूंगा तो दस बार जाएगा क्या, और लॉग दस कितना होता है, वन होता है क्या, तो यहां से ये कितना बच जाएगा मेरे पास, टी इक्वल टू, ये ऊपर जाएगा तो कितना हो जाएगा, दो पॉइंट तीन जीरो तीन गुणा हजार बटे फोर पॉइंट सिक्स जीरो सिक्स, ये तो कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। यहाँ इसको अगर मैं काटूं तो ये कितनी बार जाएगा, दो बार, और दो से दो को जाऊंगा तो कितना आ जाएगा, पांच सौ। तो बताइए टी इक्वल्स टू कितना हो जाएगा अपना आंसर, 500 सेकेंड हो जाएगा क्या। तो बताइए कौन सा ऑप्शन है, दिख रहा ऑप्शन फर्स्ट, कर सकते हो आराम से, कर सकते हो ना, ओके। तो ये देखो बिल्कुल सिंपल सिंपल से क्वेश्चन अपने पास चल रहे हैं, बिल्कुल टेंशन नहीं लेने का, आराम से बोर्ड के क्वेश्चन भी इसी से पैटर्न पे बनते हैं, हम लोग आराम से सोल्व कर सकते हैं, बिल्कुल सिंपल सिंपल से क्वेश्चन है। तो चलिए हम लोग चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है उसको भी जरा देख लेते हैं। ये बोल रहा है कि एक अभिक्रिया के लिए जब ताप 27 डिग्री सेल्सियस से बावन डिग्री सेल्सियस किया जाता है तो अभिक्रिया की दर का नियतांक पांच गुना बढ़ जाता है। बिल्कुल सक्रिय ऊर्जा वाला क्वेश्चन है, आर्हेनियस समीकरण से बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो चलो इसको भी हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पर इसने क्या बोला है जरा एक बात बताओ, जब मेरे पास T1 कितना है, 27 डिग्री सेल्सियस, ओके, अगर मैं इसको किसमें बढ़ूं, केल्विन में कन्वर्ट करूं तो कितना हो जाएगा, अरे 300 केल्विन हो जाएगा क्या, बिल्कुल हो जाएगा। T2 कितना है मेरे पास, बावन डिग्री सेल्सियस, जब इसको केल्विन में कन्वर्ट करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, 325 हो जाएगा क्या, हाँ ये हो जाएगा आपके पास 325 केल्विन। बताइए कर सकते हो क्या आराम से? तो ये आपके पास 325 केल्विन हो गया। अगर अब देखो यहाँ पर हम लोग वैल्यू पुट करते हैं, एक बार चेक कर लेता हूँ मैं, two seven three five two five two three, हाँ थ्री टू फाइव, ओके सही है। अब यहाँ पर देखो अगर हम लोग बात करें आगे, क्या आपके पास अब दर नियतांक कितना हो जाता है, पांच गुना बढ़ जाता है। मतलब सपोज करो यहां पर अगर वो कितना था, के वन था, तो यहां पर कितना हो जाएगा वो फाइव के वन हो जाएगा। बताइए कर सकते हो इसको? ये तो जो क्वेश्चन में डेटा दे रखा है उसी को हमने लिखा है। अब क्या पूछा उसने, सक्रियण ऊर्जा, मतलब आप लोगों से ई ए इसने कैलकुलेट करवाई है। तो आ जाओ, हमारे पास फॉर्मूला याद है क्या आप लोगों को, लॉग वाला? लॉग इक्वल्स टू क्या होता था, K two divide by K one, मतलब दर नियतांक इज इक्वल्स टू साथ में क्या होता था, E A divide by two point three zero three R, और साथ में क्या रहता था, लॉग, और लॉग में क्या होता था, one by T one minus one by T two हुआ करता था क्या? अरे होता था ना, बिल्कुल होता था। तो चलो वैल्यूज हम लोग यहाँ पर पुट करते हैं, तो यहाँ पर वैल्यू मैं पुट कर रहा हूँ, लॉग के टू कितना हो जाएगा, फाइव हो जाएगा, ठीक है, फाइव ओ के हो जाएगा, के वन हो जाएगा, और यहाँ पर ये कितना रह जाएगा, के वन ही रह जाएगा, इज इक्वल्स टू ये हम लोगों को कैलकुलेट करनी है, इसको ऐसे कैसे रहने दो, यहाँ पर हो जाएगा टू पॉइंट थ्री जीरो थ्री, ठीक है। यहाँ पर देखो आर को मैं अभी ऐसे ही रख रहा हूँ, क्यों रख रहा हूँ उसका भी मैं आपको एक थोड़े टाइम बाद रीजन दूंगा, ठीक है। आर की वैल्यू देखो हम लोग क्या करते हैं सॉल्यूशन में अपने पास जो अगर 25 ऐसे कुछ नंबर बने ना, तो वहां पर हम लोग आर की वैल्यू फिर इसको ये वैल्यू ना रख के हम लोग क्या रखते हैं, ट्वेंटी फाइव बाई थ्री रखते हैं। कितनी रखते हैं, ट्वेंटी फाइव बाई थ्री। क्यों रखते हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा कि कैलकुलेशन उससे क्या हो जाए थोड़ी सी आसान हो जाती है। इसको अगर मैं डिवाइड करूंगा लगभग यही वैल्यू आने वाली है, तो हम लोग ट्वेंटी फाइव बाई थ्री भी रख सकते हैं आर की वैल्यू। तो यहां पर देखो ये कितना हो जाएगा आपके पास लॉग, यहां पर कितना होगा वन बाई टी वन कितना है थ्री हंड्रेड माइनस टी टू कितना है तीन सौ पच्चीस। तो जरा ऊपर देखो यहाँ पर 325 माइनस तीन सौ होने वाला है, तो आपके पास कितना बचेगा, 25 बचेगा क्या, बस इसीलिए मैंने ये वैल्यू रखी थी यहाँ पर। तो यहाँ पर देखो अगर मैं ये लिखूं तो वहां तक कितना हो जाएगा लॉग पांच, लॉग पांच की वैल्यू मैंने पहले आपको बता रखी है कितनी होती है, लॉग फाइव, याद रख लेना इसको, लॉग फाइव होता है जीरो पॉइंट सिक्स नाइन नाइन, जिसको हम लोग क्या बोल देते हैं जीरो पॉइंट सेवन भी बोल देते हैं। ओके, तो सॉल्यूशन आराम से लिखने के लिए ये कितना हो जाएगा जीरो पॉइंट सेवन हो जाएगा, is equals to E A divide by two point three, three zero three को मैं क्या बोल देता हूँ टू पॉइंट थ्री बोल लेता हूँ, लगभग अपना आंसर आ जाएगा। मल्टीप्लाई बाई आर की वैल्यू कितनी रखूं पच्चीस बटे तीन, तो यहाँ पर पच्चीस, तीन ऊपर चला जाएगा तो तीन गुणा में हो जाएगा, मल्टीप्लाई देखो यहाँ पर कितना होगा अगर एलसीएम लूंगा तो एलसीएम कितना आएगा, 300 मल्टीप्लाई बाई 325, यही तो होगा। तो यहाँ पर देखो 300 गया तो 325 आएगा, तो ऊपर यहाँ पर 325 होगा, यहाँ पर कितना होगा 300 होगा। तो 325 में तीन सौ सॉरी तीन सौ में से 325 में से 300 जाएगा तो कितना बचेगा, 25 होगा। ये 25 से ये 25 कैंसिल आउट होएगा, 3 से 3 जाएगा तो 100 बच जाएगा यहाँ पर, बताइए होगा नहीं। तो यहाँ पर अपने पास जो टोटल वैल्यू आ गई वो कितनी आ जाएगी, E A is equals to zero point seven, ठीक है, multiply by two point three multiply by, देखो साथ में कितना है 100 है, और मल्टीप्लाई बाई 325। बताइए क्या आप इसको सोल्व करके मेरे को इसका आंसर बता सकते हो क्या, बता सकते हो क्या सोल्व करके आंसर इसका? हाँ है ना, कर सकते हो ना आराम से। ओके सोल्व कर लो, मैं आपको इसका डायरेक्ट आंसर बता देता हूँ। यहाँ पर इसका आंसर हमारे पास रहने वाला होगा 52.2 के आसपास कुछ आएगा। कितना आएगा ये, 52.2। तो आंसर अपना कौन सा रहेगा, फर्स्ट। बताइए क्या आप आराम से इस क्वेश्चन का आंसर लिख सकते हो क्या, कर सकते हो ना। सिंपल से देखो यहाँ पर थोड़ा सा लेंदी क्वेश्चन है। लेंदी क्वेश्चन किस लिए मैनर में है, कैलकुलेशन के बेस में मैनर है, मतलब मैनर में लेंदी है। और ये मान के चलो अगर एक्टिवेशन एनर्जी क्वेश्चन पूछा जाता है ना, इतनी थोड़ी बहुत कैलकुलेशन तो करवाएगा, और साथ में जेईई मेन का क्वेश्चन है तो कैलकुलेशन तो करनी बनती है, क्योंकि मैथ्स वाले को कैलकुलेशन करनी होती है। हाँ अगर यही क्वेश्चन NEET में पूछा जाता ना, थोड़ा सा चेंज करके पूछा जाता, जैसे अभी मैं पैटर्न बताऊंगा आपको किस पैटर्न पे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारे पास, एक ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है। कौन सी अभिक्रिया है, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया। ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया के लिए रिएक्शन का ग्राफ मैंने आपको बनाना सिखाया था, याद है या भूल गए? याद करो, मैंने बोला था आप केवल एक ग्राफ याद रखना, दूसरा ग्राफ आपको अपने आप याद हो जाएगा। तो आप मेरे को मैंने ऊष्माक्षेपी वाला याद करने के लिए बोला था। हाँ याद अगर आप नहीं भी करना चाहते तो तरीका भी मैंने बताया था आपको। ऊष्माक्षेपी का मतलब ऊर्जा बाहर निकलेगी, तो इसका मतलब ये हुआ कि मेरे पास उत्पाद की ऊर्जा क्या होगी, कम होगी, और क्रियाकारक की ऊर्जा क्या रहेगी, ज्यादा होगी। तो यहां पर अगर हम लोग इसके लिए ग्राफ ड्रॉ करें तो ग्राफ मेरे पास कुछ कुछ ऐसा ही बनेगा क्या, बिल्कुल ऐसा बनेगा। यहां पर कौन कौन क्या क्या है उसको मैं बता देता हूं। यहां पर मेरे पास कौन होगा, रिएक्टेंट होगा, और यहां पर कौन होगा मेरे पास, प्रोडक्ट होगा, यही तो होगा, ठीक है। अब जरा देखिए यहां पर जो इसने बोला उसको भी लिख लेते हैं। के लिए सक्रियण ऊर्जा 30 किलो जूल है, मतलब यहां से लेके यहां तक की जो है ना, इसकी वैल्यू कितनी है, 30 किलो जूल। ओके मान लेते हैं हम लोग। यदि इस अभिक्रिया के लिए ऊर्जा परिवर्तन डेल्टा ई, अब देखो यहां पर ये ऊर्जा परिवर्तन डेल्टा ई नहीं दिया आपको, डेल्टा एच दिया है उसने। ये बस आपको थोड़ा सा कंफ्यूज करने के लिए इसने क्या लिख दिया, उसको डेल्टा ई लिख दिया, मतलब ऊर्जा के रूप में लिख दिया। ऊर्जा परिवर्तन क्या है, जब मतलब क्रियाकारक और उत्पाद बन रहे हैं ना, उनमें जो ऊर्जा का डिफरेंस है उसको इसने दिया है। तो ये ऊर्जा परिवर्तन कितना दिया है इसने, माइनस बीस किलो जूल। मतलब इसका मतलब ये हुआ कि इसने कौन सी ऊर्जा दे दी आपको, इसने ऊर्जा दे दी यहां से लेके यहां तक की ऊर्जा दे दी, यही तो होता है। अरे डेल्टा एच किसके बराबर होता है, ईपी माइनस ई आर ही तो होता है, यही तो होता है ना, ठीक है। तो हमें क्या दे दी, इन दोनों का ऊर्जा परिवर्तन डिफरेंस हमें दे दिया डेल्टा एच, और डेल्टा एच का मान इसने कितना दिया है, डेल्टा एच का मान इसने दिया है माइनस ट्वेंटी किलो जूल। बताइए यही तो दिया है। हाँ, अब देखो मतलब ये वाला डिफरेंस हमें कितना दिया माइनस ट्वेंटी किलो जूल। अगर हम लोग इसको वैल्यू के फॉर्म में लेके चले तो ये कितना वैल्यू है, यहाँ पर इसकी वैल्यू कितनी है, ट्वेंटी किलो जूल है। अब ये बोल रहा है तब प्रतीप अभिक्रिया के लिए संकीर्ण ऊर्जा का मान ज्ञात कीजिए। तो प्रतीप अभिक्रिया के लिए संकीर्ण ऊर्जा कौन सी होगी जरा बताइए। अरे यहां से लेके यहां तक की तो होगी ऊर्जा, यही तो है अपने पास प्रतीप अभिक्रिया, मतलब पश्य जो बाह्य अभिक्रिया है उसके लिए संकीर्ण ऊर्जा ये वाली तो होगी मेरे पास। ओके, तो यहां पर इसकी वैल्यू कितनी होगी, तो तीस तो ये रही और साथ में बीस ए रही, और तीस और बीस कितना हो गए, पचास हो गए क्या। तो अपने पास आंसर कौन सा हो जाएगा, सेकंड। बताइए, बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन था, आप आराम से इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सकते थे। ओके, कर सकते हो ना आप? हम्म, कोई दिक्कत आएगी ऐसे क्वेश्चंस में? कोई दिक्कत नहीं आएगी, आप आराम से ऐसे क्वेश्चंस को कर सकते हो। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे पास क्या है उसको भी जरा देखिए। यहां पर हाँ ये देखो आपसे किसमें पूछा गया है, जेईई मेन में क्वेश्चन पूछा गया है, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है। अभी जो पैटर्न पे हमने क्वेश्चन किया था उसी पैटर्न पे ये क्वेश्चन लगभग है। तो यहां पर हम लोग इसको क्या बोल सकते हैं जरा देखिए। यहां पर ये बोला लॉग के वर्सेज वन बाई टी के मध्य ग्राफ आलेखित है। ओके, तो ये ग्राफ किस किस के बीच में है उसका मैं एक बार समीकरण लिख देता हूं। लॉग के इज इक्वल्स टू हमारे पास क्या होता था, लॉग ए आता था minus E A by two point three zero three R T होता था। क्या क्या होता था, आर टी। मतलब हमारे पास क्या होता था, ये उस ग्राफ का ढाल होता था। तो यहाँ पर इसने क्या दिया है, ये ढाल लिखा है, उसी ढाल को हम लोग क्या करेंगे, इसके बराबर करेंगे और अपना आंसर इसी से निकलने वाला है। देखिए यहाँ पर क्या लिखना है अपने को, जरा ध्यान से देखिए। मैं बोलूं कि अगर यहां से मेरे को ढाल को बराबर करना तो ढाल ये दे रखा है यहाँ, तो यही है ना। तो जरा बताइए E A divide by two point three zero three R, साथ में माइनस भी रहेगा ही रहेगा, इज इक्वल्स टू ढाल किसके बराबर हो जाएगा, minus one zero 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 के, इसी के बराबर है ना। ये के के बारे में मैंने आपको बताया था क्यों लिखा जाता है, क्योंकि यहाँ पर जो आर है ना इसमें भी एक पर केल्विन आएगा, तो इसी को बैलेंस करने के लिए यहाँ पर ये क्या लिखा जाता है, केल्विन लिखा जाता है। ओके, मतलब यूनिट को बैलेंस करने के लिए। तो यहाँ से अगर मेरे को ई ए लिखना हो तो बताइए ई ए कितना आ जाएगा, यहाँ से यहाँ से ई ए मल्टीप्लाई करूंगा तो ये कितना हो जाएगा, one zero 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 multiply by two point three zero three, साथ में क्या रहेगा, आर रहेगा। अब देखो के भी मैं लिखना चाहूँ तो लिख सकता हूँ, क्योंकि यहाँ पर के की मैंने अभी यूनिट नहीं लिखी है तो के कैंसिल आउट होने वाला है यहाँ से। जैसे आर की भी यूनिट लिखूंगा तो यहाँ पर मेरे पास क्या हो जाएगा, के कैंसिल आउट हो जाएगा आर को जैसे मैं सोल्व करूंगा। ओके, तो यहाँ पर ये मेरे पास क्या आ गई, इस अभिक्रिया के लिए क्या संकीर्ण ऊर्जा मेरे को पता लग गई क्या? बोले बिल्कुल पता लग गई। अब क्या पूछा है, किस ताप पर अभिक्रिया की दर, मतलब इसने टेम्परेचर पूछा है और अभिक्रिया की दर कितनी हो जाए, ten to the power minus four हो जाए। तो यहां पर देखो मैं थोड़ा सा रिप्रेजेंट कर देता हूं इसको। मैं बोल रहा हूं कि मेरे पास पहले क्या है, इसको अगर मैं टी वन टेम्परेचर बोल दूं, ten to the power minus four को मैं क्या बोल देता हूँ, टी वन टेम्परेचर बोल देता हूँ, तो ये क्या हो जाएगा मेरे पास, अगर ये टी वन टेम्परेचर है तो ये कितना हो जाएगा, ten to the power minus, sorry, जब टी वन टेम्परेचर है मेरे पास तब मेरे पास वेग नियतांक कितना है, दस की घात माइनस चार है। और जब T two temperature, T two कितना दिया, टेम्परेचर दिया उसने 500 केल्विन, कितना दिया है, 500 केल्विन। अब यहाँ पर टेम्परेचर कितना हो जाएगा, सॉरी यहाँ पर वेग नियतांक वो कितना हो जाएगा, दस की घात माइनस पांच हो जाएगा। तो बताइए टी टू टेम्परेचर पे जो मेरे पास वेग नियतांक आएगा इसको मैं किससे लिख सकता हूँ, के टू से लिख सकता हूँ, और यहाँ पर ये कितना हो जाएगा, के वन हो जाएगा क्या? बताइए ये रिप्रेजेंटेशन में कोई दिक्कत आप लोगों को? अगर इसमें कोई दिक्कत नहीं है तो क्या आप इसके लिए फॉर्मूला अप्लाई कर सकते हो? फॉर्मूला मैं लिख देता हूं, अगले पेज पे बात करते हैं। हमारे पास फॉर्मूला क्या रहेगा, log K two by K one is equals to, यहां पर क्या रहेगा अपने पास, बताइए जल्दी, ये बाई 2.303 और साथ में क्या रहने वाला आपके पास, आर आएगा, और यहां पर क्या होगा, one by T one minus one by T two. बताइए यही काम होगा क्या अपने पास? बिल्कुल सर यही होने वाला है। तो यहां से अगर हम लोग अब वैल्यूज पुट करें तो यहां पर क्या होगा, log ten to the power minus four divide by ten to the power minus five. पीछे जो वैल्यूज थी ना उन्हीं को पुट कर रहा हूं मैं, देखो ये जो वैल्यूज थी ना अपने पास, बस इसी को पुट कर रहा हूं मैं। तो यहाँ पर ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस ई ए की वैल्यू कितनी आई थी, जरा एक बार पीछे चल के देख लेते हैं हम लोग। ई ए की वैल्यू हमारे पास आई थी one four zero two point three zero three R K, और यही थी ना, ठीक है। तो वैल्यू अगर हम लोग यहाँ पर पुट करें तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, ई ए वैल्यू कितनी होगी, one zero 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 into, साथ में क्या रहेगा आपके पास, two point three zero three R, यही तो होगी कहानी, ठीक है। तो आर की यूनिट से आर की यूनिट मेरे पास कंप्लीटली कैंसिल आउट हो जाएगी, तो जी नीचे क्या रहेगा two point three zero three R, ये कंप्लीट कैंसिल आउट हो जाएगा। यहाँ क्या बचेगा, one by T one, T one calculate करना है, minus one by five hundred. बताइए यही कहानी होगी क्या कुछ? अगर ये कहानी हमारे पास पता लग जाए, इसको हम लोग सोल्व कर लें, तो हम क्या कर सकते हैं, आराम से इसको कैलकुलेशंस कर सकते हैं क्या? ओके, तो चलो बताइए यहां पर क्या बचेगा मेरे पास, यहां पर होगा लॉग कितना होगा, log ten to the power minus one होगा क्या, माइनस वन आके आगे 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 जो कितना हो जाएगा, माइनस एक हो जाएगा, ये बिल्कुल हो जाएगा। यहाँ पर देखो इस कंप्लीट से ये कंप्लीट कैंसिल आउट हो गया, यहाँ कितना बचेगा जीरो जीरो जीरो, और यहाँ कितना होगा one by T one minus one by five hundred. कर सकते हो क्या आप आराम से? बिल्कुल कर सकते हो। ये कितना हो जाएगा, माइनस वन हो जाएगा, divide by sorry is equals to, इसको अगर मैं डिवाइड में भेज दूं तो कितना हो जाएगा, चलो इसको मैं थोड़ा सा अरेंज करके लिख देता हूँ। यहाँ पर मैं लिखता हूँ one by One by T one is equals to, ये अगर उस साइड जाएगा तो कितना हो जाएगा, माइनस, और वो प्लस में हो जाएगा, तो one by five hundred minus one by one zero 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 zero, यही कहानी होगी। तो जरा बताइए क्या आप इसको आराम से सोल्व कर सकते हैं क्या? अब यहाँ पर क्या करना है आपको, एलसीएम लेना है, एलसीएम लेके सोल्व करना है। एलसीएम लेके सोल्व करोगे तो ये आपके पास ऑलमोस्ट बनेगा, चलो मैं लिख भी देता हूँ इसको, ये आपके पास कितना हो जाएगा, one by T one is equals to, यहाँ पर अगर मैं टेन थाउजेंड एलसीएम लेता हूँ तो ये कितना हो जाएगा, ट्वेंटी माइनस वन, यही तो कहानी होगी। तो यहाँ से कितना हो जाएगा, जस्ट उल्टा अगर मैं इसको करके लिख दूं तो टी वन इक्वल्स टू होगा टेन थाउजेंड डिवाइड बाई नाइनटीन। बताइए इसी के आसपास कुछ होगा क्या? देखो अगर यहां पर परफेक्टली ट्वेंटी होता तो ये कितना होता, फाइव हंड्रेड के आसपास होता, यही तो होता। लेकिन अब क्या होने वाला है, ये फाइव हंड्रेड से थोड़ा सा ज्यादा आने वाला है। तो जरा ऑप्शंस देखो, अपने पास ऐसा कोई ऑप्शन है क्या? बिल्कुल है, ये रहा, केल्विन में ही तो चल रहा है अपना आंसर। तो यहाँ पर क्या होगा, फाइव हंड्रेड से थोड़ा सा ऊपर आ जाएगा। ये जो केल्विन बचा हुआ था ना, ये फाइनल तक केल्विन चल रहा है, ठीक है। साथ में देखो मैंने लिखा नहीं होगा, हाँ यहाँ पर अपने पास क्या है, केल्विन, तो ये केल्विन में चल रहा है, इससे ये कैंसिल आउट हो जाएगा और केल्विन में अपना आंसर आ जाएगा। बताइए कर सकते हो क्या आप इसको इजीली? हम्म आंसर कितना हो जाएगा, पाँच सौ छब्बीस के आसपास इसका आंसर हो जाएगा। और अपना आंसर हम लोग टिक भी कर लेते हैं, तो ये कितना आंसर अपने यहाँ पर पाँच सौ छब्बीस। बताइए कर सकते हो आराम से इस क्वेश्चन को, कर सकते हो ना? तो चलिए अब हम लोग चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है उसको जरा देख लीजिए। यहाँ पर क्या बोला है, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है। अभिक्रिया की एनवी कोटि के लिए क्या पूछा आपसे, इकाई पूछी है। तो जरा देखिए, मैंने आपको पहले भी लिखना सिखाया था, जब भी इकाई लिखनी हो तो आपको क्या लिखना है, अभिक्रिया का जो भी समीकरण जिससे वो इकाई लिखनी है वो लिखना है आपको। तो यहाँ पर क्या लिखेंगे हम लोग, वेग लिखेंगे। वेग बराबर क्या करेंगे, के, के की इकाई तो पूछी है, एन के लिए अभिक्रिया कोटि एन के लिए दर नियतांक, मतलब के की इकाई पूछी है आपसे यहाँ पर, के ए टू दी पावर, मतलब कोटि कितनी होगी, एन होगी। ये किसमें होगा, मोल पर लीटर और सेकंड में होगा, ठीक है। ये क्या होगा, mole per litre second is equals to, K को ऐसे कैसे रख लूं, ये किसमें होगा, मोल पर लीटर में रहेगा और उसकी पावर क्या रहेगी, एन। दोनों को अगर मैं ओपन कर दूं, पावर को एन कर लूं, और यहां पर अगर मैं इसको इधर लेके आऊं तो यहां पर मेरे पास ये क्या बन जाएगा, K is equals to mole, ठीक है, नीचे की तरफ जाएगा तो यहां पर कितना है, वन, तो वन माइनस एन हो जाएगा। लीटर, लीटर नीचे की तरफ तो ये कहाँ आएगा, ऊपर की तरफ आएगा, और यहाँ पर कितना हो जाएगा, नीचे एक लीटर नीचे भी है तो ऊपर जाएगा क्या होगा, माइनस एक हो जाएगा, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, एन माइनस वन, और साथ में क्या रहेगा, सेकंड माइनस वन। बताइए क्या इजीली आप इसकी इकाई लिख सकते हो क्या? मैं तो बोलता हूँ इसको आप याद ही रख लिया करो, क्योंकि यहाँ से अगर आप इसको याद रखते हो ना तो आपसे बोर्ड में सिंपल सिंपल क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि फर्स्ट ऑर्डर के लिए इकाई क्या होगी, ठीक है, सेकंड ऑर्डर के लिए इकाई क्या होगी, थर्ड ऑर्डर के लिए इकाई क्या होगी, तो आप इजीली यहाँ पर एन की वैल्यू रख के इकाई निकाल सकते हो। ओके, अगर याद नहीं रख सकता तो फॉर्मूला तो याद लिख रख ही सकते हो ना, इस ये वेग नियम वाला फॉर्मूला, तो उससे आप इजीली कैलकुलेट भी कर सकते हो। बताइए कर सकते हो आप आराम से। तो कौन सा आंसर हो जाएगा इसका, आंसर कौन सा हो जाएगा? अरे थर्ड दिख रहा है ना, हाँ थर्ड आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पर। तो कर सकते हो आप इजीली इसको, बताइए कर सकते हो ना इजीली, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन भी बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है। यहाँ पर क्या बोला है देखो, इसने बोला है अगर क्वेश्चन को हम लोग आगे ना पढ़े, पहली लाइन से पढ़ के करने की कोशिश करें ना, तो वहां से हम लोग नहीं कर पाएंगे। चलो पूरा ही पढ़ लेते हैं। यहाँ पर ये बोला है किसी अभिक्रिया A to the B, A से बी की तरफ जा रहा हूं मैं, तो अभिक्रिया के लिए एंथैल्पी, यहाँ पर देखो एंथैल्पी दिया है, मतलब एंथैल्पी को इस लिखते हैं डेल्टा एच, कितना दिया है माइनस में चार पॉइंट दो किलो जूल पर मोल। बात समझिए, अभिक्रिया कैसी है? अरे एंथैल्पी जब ऋणात्मक होती है तो अभिक्रिया कैसी होगी यहाँ पर? ऊष्मा क्षेपी। अगर अभिक्रिया ऊष्मा क्षेपी है तो हम लोग क्या बोल सकते हैं यहाँ पर कि हमारे पास जो उत्पाद की ऊर्जा होगी वो बहुत कम होगी और क्रियाकारक की ऊर्जा क्या होगी, ज्यादा होगी। तो अपने को ग्राफ ऐसा ढूंढना है जिसमें उत्पाद की ऊर्जा कम हो। तो जरा देखिए पहले वाले ग्राफ को देखो, पहले वाले ग्राफ में क्या, यहाँ पर मेरे पास कौन होगा, रिएक्टेंट होगा, यहाँ पर प्रोडक्ट। क्या प्रोडक्ट की ऊर्जा ज्यादा आ रही है क्या? तो ये ऑप्शन भी कट गया। सेकंड वाले में देखो यहाँ पर क्या हो रहा है मेरे पास कि ये मेरे पास रिएक्टेंट है, यहाँ पर मेरे पास प्रोडक्ट है। क्या प्रोडक्ट की ऊर्जा कम आ रही है? बिल्कुल। तो बस यही अपना क्या हो गया, आंसर हो गया। बाकी को भी देख लेते हैं। यहाँ पर देखो दोनों की बराबर है, बराबर हो सकती है क्या? नहीं हो सकती, क्योंकि डेल्टा एच मेरे पास क्या है, नेगेटिव में है, तो बराबर हो ही नहीं सकती। यहाँ पर देखो यहाँ पर भी ज्यादा है, तो ये भी क्या होगी मेरे पास, नहीं होगी। बताइए आप आराम से क्या ग्राफ को चूज कर सकते हो क्या? बिल्कुल सिंपल सिंपल क्वेश्चन पूछे जाते हैं। देखो नेट ट्वेंटी ट्वेंटी वन में पूछा गया था, कर सकते हो ना आप ऐसे क्वेश्चन को। हम्म, बाकी सब लोग देखो आराम से कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना लास्ट क्वेश्चन आज के सेशन का, उसको भी हम लोग कर लेते हैं। बिल्कुल आरएनए समीकरण से ये प्रथम कोटि अभिक्रिया के लिए आरएनए समीकरण दे रखा है, मतलब इनके बीच में ग्राफ दे रखी है कि ढाल, मतलब इसकी ढाल दे रखी है। देखो ग्राफ ड्रॉ कर लेते हैं। यहाँ पर ग्राफ किसके इसके बीच में बनाया गया उसने, एल एन के, एल एन के और साथ में वर्सेस क्या लिया है उसने, वन बाई टी। तो अभी थोड़े टाइम पहले मैंने आपको ग्राफ बनाना सिखाया था, इसका अगर आप लोग को याद हो तो। और इसकी ढाल कितनी दे रखी है उसने, इसकी ढाल उसने दे रखी है माइनस पांच गुणा दस की घात तीन के। ओके, और यहां पर अभी मैंने समीकरण से बताया था ये ढाल किसके बराबर होती है, ये ढाल बराबर होती है minus E A by R के बराबर होगी, और दोनों को बराबर करूं ये कितना हो जाएगा, five into ten to the power three के, यही तो होगा। अगर मैं मल्टीप्लाई करूं, माइनस में है एक, क्या पूछा है इसने, अभिक्रिया के लिए सक्रिय ऊर्जा का मान ही तो पूछा है, तो माइनस से माइनस कैंसिल आउट हो जाएगा और E A is equals to कितना हो जाएगा, five into ten to the power three के, और साथ में क्या रहेगा, आर की वैल्यू कितनी हो जाएगी, zero sorry eight point three one four joule per mole के, जूल पर केल्विन क्या रहेगा यहाँ पर, हाँ पर मोल पर केल्विन, यही तो होगा। ओके, तो यहाँ पर देखो अगर इसको सोल्व करते हैं तो यहाँ पर सोल्व करने पे बताओ कितना आ जाएगा।
8.3 मल्टीप्लाई करो देखिए कितना होता है, ये हो गया 15 1 40 40 40 और एक इकतालीस, ये हो गया 41.5 मल्टीप्लाई बाई 3। ये किसमें आया, जूल में आया। यहाँ पर देखो वैल्यूज किसमें दे रखी है, किलो जूल में दे रखी है, तो अगर मैं 1000 से डिवाइड करूं तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, ये पूरा कैंसिल आउट, और यहाँ पर ई ए किसमें आ जाएगा मेरे पास 41.5 किलो जूल पर मोल। बताइए क्या आंसर फर्स्ट हो जाएगा क्या? हाँ देखो नीट में इतने बिल्कुल सिंपल सिंपल से क्वेश्चन पूछे जाते हैं जिनमें आप कैलकुलेशन बहुत आराम से कर सकते हो। ओके, जेईई मेन में अगर आप मैथमेटिक्स से अगर आप हो तो वहां पर आपको हल्की फुल्की कैलकुलेशन करनी ही पड़ेगी। तो चलिए आज के सेशन को हम लोग यहीं बाइंड अप करते हैं। मेरे ख्याल से हम लोग एमसीक्यूज बहुत आराम से कर चुके हैं, सारे एमसीक्यूज हमने बहुत अच्छे से कर लिए हैं, चैप्टर का रिवीजन भी बहुत अच्छे से कर लिया है। अब आपके पास अगर Chemicalkinetics से कोई क्वेश्चन आता है तो आपको छोड़ना नहीं है, उसको बिल्कुल अच्छे से डट के सामना करना है और उस क्वेश्चन का आंसर बिल्कुल सही लेके आना है। तो चलिए हम लोग मिलते हैं अब नेक्स्ट चैप्टर के लिए, तब तक के लिए ओके बाय।